हेलो स्टूडेंट एंड नमस्कार। आज हम अपने पास डिस्कस करने जा रहे हैं जी जो CA inter Advanced Accounts का revision test paper that is RTP for May 2021 जो इंस्टीट्यूट ने रिलीज किया था उसको हम इस वीडियो के अंदर अपने पास डिस्कस करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं सारे बच्चे बिल्कुल सेफ और सुरक्षित है, उनकी पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही है। सो बेटा यहाँ जो ये RTP इंस्टीट्यूट ने रिलीज किया था इसके अंदर काफी क्वेश्चंस जो है वो तो सिमिलर है जो पहले के एग्जाम क्वेश्चंस में या पहले के आरटीपीज में आए हुए, but there are certain different questions as well. और हमारे लिए RTP को एक बार के लिए देखना करना बहुत जरूरी हो जाता है for examination point of view, क्योंकि काफी बार जो क्वेश्चंस है वो RTP से डायरेक्टली आ जाते हैं एंड सिंस इस RTP के अंदर कुछ डिफरेंट क्वेश्चंस और न्यू क्वेश्चंस भी है तो इसलिए हमें उसको एक बार के लिए करना जरूरी है। मैंने मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो मेरे मॉड्यूल के अंदर जो मेरे आ, मैं स्टडी मटेरियल देता हूं उसके अंदर जो बेसिकली है वो मैंने यहाँ पे बता दिया है कि बेसिकली भाई कौन सा क्वेश्चन सिमिलर है या बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है मेरे क्लास क्वेश्चंस या होमवर्क क्वेश्चंस के बेसिकली तरीके से, तो वो आपको एक तरीके से मदद मिल जाती है। ठीक है, सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम अपने पास शुरू करते बेटा डिस्कशन को लेके। तो सबसे पहले जो कुछ क्वेश्चन है वो रिलेटेड टू पार्टनरशिप अकाउंट्स है। तो पहला क्वेश्चन जो है उसको जरा देखे बेटा, यहाँ क्वेश्चन के अंदर ये सिमिलर है टू क्लास क्वेश्चन 21, वो मैंने हर क्वेश्चन के साइड में लिखा हुआ है। क्वेश्चन के अंदर बेटा आपको जो फर्म है उसकी बैलेंस शीट दी हुई है, तीन पार्टनर्स है उनके बीच में रेशियो दे रखी है थ्री टू वन की, नॉर्मल बैलेंस शीट है, तीन पार्टनर्स ओम साई राधे करके आपको दिए हुए हैं, जनरल रिजर्व है, पार्टनर का लोन भी दिया हुआ है, मिसिज ओम लोन है, ये तो बेसिकली स्पाउस लोन हो गया, क्रेडिटर बीपी बैंक ओडी है, एसेट साइड नॉर्मल है, इधर राधे का बेसिकली करंट अकाउंट का बैलेंस भी दिया हुआ है और पीएनएल अकाउंट डेबिट भी है। नाउ वो कहता है कि पार्टनर ने डिसाइड किया कन्वर्ट करने के लिए फर्म को किसमें, कंपनी में, और इसके लिए कंपनी जो बनी वो ऑथराइज कैपिटल 10 लाख रुपए की divided into hundred rupees equity share वाले। और जो बिजनेस बेचा जा रहा है उसमें टर्म्स क्या है, motor car, furniture, investment, loose tool, debtors को तो टेक ओवर ही नहीं कर रहे हैं, मतलब इसके अलावा जितने भी एसेट्स हैं उनको टेक ओवर किया जा रहा है। ठीक है, then जो बीपी और बैंक ओडी की लायबिलिटी है सिर्फ उसे टेक ओवर किया जा रहा है, मतलब इसके अलावा जो लायबिलिटीज है उसको अलग से पे ऑफ करा जाएगा या कोई पार्टनर टेक ओवर कर लेगा। परचेज प्राइस दे दिया आपको, that is the consideration जो बता दी, सेटल करी जा रही है सेवेंटी फाइव फाइव हंड्रेड नगद है, कैश है, और बाकी के बदले फुली पेड शेयर है हंड्रेड वाले। तो हम इजीली पता कर सकते हैं भाई वन नाइनटी फाइव फाइव हंड्रेड में सेवेंटी फाइव फाइव हंड्रेड गया तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड वैल्यू के इक्विटी शेयर आ जाएंगे। रिमेनिंग एसेट लायबिलिटीज की डिटेल्स दे दी है क्वेश्चन ने। इन्वेस्टमेंट्स ओम लेके जा रहा है, डेटर्स रियलाइज हुए बता दिया, motor car, furniture, loose tools के भी पैसे बता दिए। तो ये आ, बिल्कुल आपका अमाउंट डायरेक्टली गिवन हो गए कि जो एसेट्स टेकन ओवर नहीं थे उसके जो पैसे मिल रहे हैं। ओम कह रहा है वाइफ का लोन पे करेगा, क्रेडिटर्स को पे किया, रियलाइजेशन का खर्चा है, और राधे का लोन ट्रांसफर कर दो उसके कैपिटल अकाउंट में, ये बड़ा क्लियर बता दिया।
इक्विटी शेयर जो मिल रहे हैं उसे डिवाइड कर दो पीएसआर के बीच में। हमें बनाना है क्या, realisation account, partner capital account, cash account, ABC limited का अकाउंट और shares in ABC limited account. तो फर्म के बुक्स में बेसिकली ये सारी चीजें बनानी है। Now always जो एक करने का तरीका रहता है जो अब मैं सिखाता हूँ वो यही होता है बेटा, आप सबसे पहले बैलेंस शीट को अपने पास ट्रांसफर कर दीजिए अप्रोप्रिएट जगहों पे, तो जितने भी एसेट लाइबिलिटीज है, चाहे टेकन ओवर है चाहे नहीं है, सारे के सारे आ जाएंगे आपके पास कहाँ पे, रियलाइजेशन अकाउंट में। कैश तभी आता है जब टेकन ओवर होता है, सिंस टेकन ओवर नहीं है तो वो कैश अकाउंट में चला जाएगा। तो आपने बेसिकली बेटा ये सारी चीजें जितनी भी आई है आपके पास वैल्यूज आ जाएगी एक एक करके सारी book values. Similarly for liabilities आपके पास ये सारी ट्रांसफर हो जाएगी। Then जो पार्टनर्स का अकाउंट है कैपिटल अकाउंट, वहां पे आपके पास बेटा इनके ओपनिंग बैलेंसेस आ गए, ठीक है। पीएनएल अकाउंट का डेबिट था वो भी आ गया। Then आपके पास करंट अकाउंट का बैलेंस बोला था वो ट्रांसफर हो जाएगा। जनरल रिजर्व आपको दे रखा था पीएसआर में बढ़ गया। राधे का लोन अकाउंट आपके पास था, तो ये सारी चीजें आपके पास एक बार के लिए ट्रांसफर हो जाएगी यहां पर, ठीक है। Now cash का बैलेंस बेसिकली कैश अकाउंट में चला गया। उसके बाद जो भी आपके पास रियलाइजेशन हो रही है वो आ जाएगा। बेसिकली जो एसेट लायबिलिटीज कंपनी ने लिया उसकी वैल्यू आ गई, उसके बदले हमें कैश और शेयर्स मिल जाएंगे। ओम लेके जा रहा था इन्वेस्टमेंट्स को आ गया, बाकी एसेट्स के बदले कैश आया। ओम ही लेके जा रहा है मिसेस वाइफ लोन को पे करने की बात कर रहा है, बाकी को हमने पे करा लायबिलिटीज को, ये टू कैश आ गया। आपका सारा कुछ करने के बाद बेटा क्या निकल के आ जाएगा, प्रॉफिट निकल के आ जाएगा टू थाउजेंड का, जो कि उनकी पीएसआर में डिवाइड हो गया। जो कंपनी था उससे हमें क्या मिल रहे थे, कैश और शेयर्स मिल रहे थे बेटा। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में बेसिकली क्या आ गया, जो लेके जा रहा था ओम इन्वेस्टमेंट्स वो आ गया, बेसिकली रियलाइजेशन का प्रॉफिट आ गया, जो लोन था बेटा वो आ गया। शेयर्स को बांट दिया किसमें आपने, पीएसआर में बांट दिया, क्वेश्चन ने बड़ा क्लियरली कहा था वो कर दिया, और बाकी टू कैश बाय कैश करके क्लोज हो गया जी, टू कैश बाय कैश करके क्लोज हो गया। शेयर्स वाले में तो सिंपल है, जो शेयर्स मिले वो पार्टनर्स ने पीएसआर में डिवाइड कर दिए, और कैश अकाउंट आपके पास बेटा टैली हो जाएगा, which will be a clear indication कि आपका जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल सही आपका हो जाता है, ठीक है ना। तो वो कैश अकाउंट टैली हो जाएगा, सारी चीजें वहां आ जाएगी। ओपनिंग कैश था, एसेट बेच के जो पैसा आया था और जो दूसरी कंपनी से मिला था वो आ गया, जो खर्चों की पेमेंट करी वो आ गया, और जो पार्टनर्स को पे किया और रिसीव हुआ। तो आसान क्वेश्चन। इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है ऑलवेज ना, जो हम सीखते भी है that is the approach जो आप कर रहे हैं, that is आप एक एक चीज को साथ साथ डलते चले ताकि कोई गलती ना हो। पहले बैलेंस शीट को ट्रांसफर कर दिया, बाद में चीजें जो भी पॉइंट्स दिए उनको डाल दिया, ठीक है ना। नाउ इस क्वेश्चन में ऐसा कोई भी नया पॉइंट नहीं था। Then question number two बेटा नॉर्मल डिसोल्यूशन को लेके था, जहां पर पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन को लेके बात हो रही थी। क्वेश्चन में बैलेंस शीट दी हुई है फर्म की, फाइव फोर फोर रेशियो है इनकी। बैलेंस शीट के अंदर तीनों पार्टनर्स की कैपिटल है, वाई का लोन है, क्रेडिटर्स और एसेट साइड नॉर्मल है। कह रहा तीनों पार्टनर ने डिसाइड किया कि फर्म को डिसॉल्व करना है और वहां पर उन्होंने जेड को अपॉइंट किया जिसे रेमुनरेशन मिलनी है one percent of value of asset realise और other than obviously cash in bank, क्योंकि उस पर तो कोई रेमुनरेशन की बात बनती नहीं, और टेन परसेंट जितना अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट किया पार्टनर्स को। तो ये उसने बेसिकली हमें बताया रेमुनरेशन के बारे में। बिल्कुल सेम है बेटा प्रैक्टिस क्वेश्चन ट्वेल्व के तरह।
एसेट जो रियलाइज हुए वो बता दिया, first instalment, second instalment, third and fourth. Then dissolution का खर्चा जो एस्टिमेट किया और क्रेडिटर्स को फाइनली जो सेटल किया। बेटा डिसोल्यूशन का खर्चा जो एस्टिमेट किया, अगर कुछ अलग से नहीं बता रहा तो यानी कि यही एक्चुअल हुआ और ये स्टार्टिंग से ही आपका निकल जाएगा, अलग से हम निकाल के रख देते हैं। अगर एक्चुअल खर्चा कम या ज्यादा होता तो लास्ट इंस्टॉलमेंट में हम एडजस्ट कर लेते हैं, पर यहाँ पे कुछ बताया नहीं तो वो आ जाएगा। बाकी क्रेडिटर्स का स्टेटमेंट बनाना using highest relative capital method. Now दो मेथड हम सीखते हैं, हाईएस्ट रिलेटिव कैपिटल मेथड और एक maximum loss method. Highest relative capital method क्या सिखाता है, जिस पार्टनर की रिलेटिवली कैपिटल जो है अकॉर्डिंग टू पीएसआर ज्यादा डली है उस पार्टनर को पहले पैसे देने हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं अपने पास बेटा, हम स्टेटमेंट पे तो आते हैं, उससे पहले जो हमारा एक वर्किंग नोट बना होता है इस चीज को जानने के लिए कि किस पार्टनर को पहले पैसे देने किसको बाद में देने, तो उसके लिए वो टेबल बन जाता है। तो इतना इतना इनका अमाउंट ड्यू था, इस अमाउंट ड्यू में हम याद रखते हैं कि जो कैपिटल का बैलेंस है क्रेडिट बेसिकली वो आ गया। अगर बेटा आपके पास करंट अकाउंट के बैलेंसेस आ जाते तो वो आपके पास आते, then कोई रिजर्व सरप्लस है वो आता, वो चाहे जनरल रिजर्व बेसिकली क्रेडिट है या पीएनएल डेबिट है वो सारी चीजें। और पार्टनर का लोन अगर डेबिट है तो वो माइनस हो जाता है, क्रेडिट वाला नहीं, because credit वाला तो हमने पे करना है, जो डेबिट वाला है वो यहाँ से डिडक्ट हो जाता है। तो वो सारी एडजस्टमेंट करने के बाद आता है, यहाँ ऐसा कुछ है नहीं। पीएसआर से डिवाइड करा, जिसकी लोएस्ट है उसको बेटा बेस लेते तो वाई को बेस लिया तो आपका उसे कैपिटल में बांटा तो ये आ गया। एक्सेस अमाउंट निकल गए, उनको फिर डिवाइड किया पीएसआर से, फिर लोएस्ट किसका आया बेटा आपके पास एक्स का, फिर उसे बेस लिया तो वो आपके पास बन गया टेन और एट, और फाइनली सबसे ज्यादा एक्सेस किसका है दो हज़ार। तो हमारा यहाँ पे ना कंक्लूजन बन गया जो मैंने यहाँ पे आपके सामने दिखा भी दिया। भाई अल्टीमेटली क्या है, सबसे पहले हम जेड को दो हज़ार देंगे क्योंकि सबसे ज्यादा एक्सेस उसका है, फिर हम एक्स और जेड को देंगे, फिर हम तीनों का पीएसआर, ताकि हमारी अब ये पता चलेगा भाई किस पार्टनर को पहले देने किसको बाद में देने। Now we can actually go in making our statement. So यहां पर बस थोड़ा सा ध्यान रखना है आपके पास लाइन बाय लाइन। सबसे पहले आपके पास टोटल जो अमाउंट था cash and bank plus instalment मिला के सबसे पहले वो टोटल आया। डिसोल्यूशन का खर्चा आपने निकाला जो एस्टिमेट किया था। Then जो रेमुनरेशन है वो बेटा एसेट रियलाइज के ऊपर है वन परसेंट, वो आ गई, वो माइनस कर दिया। और ये किसको चला गया, क्रेडिटर्स को चला गया, तो क्रेडिटर्स को पे कर दिया। Then second instalment में आए six nine three zero one, one percent asset realise की रेमुनरेशन आई, इतना बचा। क्रेडिटर्स को सिक्स फोर्टी सिक्स दिया क्योंकि उनको सेटल किया था एक पर्टिकुलर अमाउंट पे, तो उतना ही आपके पास देना है, बाकी उनका जो है वो बच जाएगा, ठीक है ना। वो एक तरीके का हमारा फायदा हो गया, अल्टीमेटली वो उतना पार्टनर्स को लास्ट में ज्यादा मिल जाएगा। फिर आपके पास वाई का लोन दिया, वो हमने पे कर दिया, अब बचा इतना पैसा। Now here comes the point, जो पार्टनर को बेसिकली हम जेड को अपॉइंट किया था इस चीज को संभालने के लिए, उसको कहा था वन परसेंट एसेट रियलाइज और टेन परसेंट जितना पार्टनर्स को बांटेंगे। वन परसेंट एसेट रियलाइज तो आ ही चुका था इस रेमुनरेशन में सेकंड इंस्टॉलमेंट के में।
अब टेन परसेंट पार्टनर्स की बारी आ गई जो उनको कैपिटल के देने, तो वहाँ पर हम पहले उसकी रेम्यूनरेशन निकालेंगे। और हमने क्या कहा है, जितना पार्टनर को देंगे उसका दस परसेंट। तो इफेक्टिवली क्या हो गया, जो हमारी जेब में पड़ा वो एक सौ दस रुपए पड़ा है। तो इसमें से अलग करने के लिए क्या करेंगे, ten by hundred and ten वो माइनस किया और इतना पैसा आ गया, जो कि आप चेक हो गया, इसका दस परसेंट है ना। अब ये four five four two zero किसको बटेगा, पार्टनर्स को, और उसका टेन परसेंट रेम्यूनरेशन अलग निकाल के वो रख चुका है। और इसमें हमने क्या कहा था, पहले किसको दिया जाएगा बेटा, जेड को, जो हमने टेबल बनाया था, फिर दस और आठ था एक्स और जेड को, और बाकी जो बचा वो उनकी अब पीएसआर में, तो एक्सेस दे दिया, बाकी अब पीएसआर में ही बढ़ता चलेगा। अब यानी कि सेकंड इंस्टॉलमेंट में ही एक्सेस चला गया, अब पीएसआर में डिस्ट्रीब्यूशन होनी है, क्योंकि जिस पार्टनर का रिलेटिवली ज्यादा था उसको हम पे कर चुके हैं। थर्ड इंस्टॉलमेंट में आए फोर्टी में से वन परसेंट पहले गया एसेट रियलाइज का, और जो बचा उसका ten by hundred and ten वो भी चला गया, क्योंकि पार्टनर्स में बटना है, तो वो भी आ गया और इतना बचा, और ये सारा किसमें चला गया, उनकी रेशियो में फाइव फोर फोर में, तो डिस्ट्रीब्यूट करके बैलेंस आ जाएगा। ये इतना बैलेंस आपका थर्ड इंस्टॉलमेंट के बाद बच गया। फिर लास्ट इंस्टॉलमेंट में आया अट्ठाईस हजार पे, उसमें से अगेन वन परसेंट एसेट रियलाइज का बेटा माइनस हुआ और ten by hundred and ten फिर चला गया, क्योंकि जितना पार्टनर्स को देंगे उसका दस परसेंट और पार्टनर्स को ही दे रहे हैं, तो वो भी माइनस हो गया, इतना बच गया, और ये फाइव फोर फोर में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल हम क्वेश्चंस अपने पास किए होते हैं, बिल्कुल वही है, सेम है, कोई फर्क नहीं था, कोई नया पॉइंट नहीं था। सिर्फ अगेन बोलूँगा थोड़ा सा ध्यान से करना होता है। और ये हमारे बेसिकली आ गया लॉस सफर्ड, बेसिकली कितना अमाउंट उनको शॉर्टफॉल है, कितना अमाउंट नहीं मिल पाया, वो बैलेंस अभी दिख गया, बैलेंस अनपेड। तो ये क्वेश्चन आपके पास बेटा सा हाईएस्ट रिलेटिव कैपिटल मेथड से मेन चीज है, जब आप टेबल बना रहे होते हो वो एक इंपॉर्टेंट चीज होती है वर्किंग नोट, और बाद में डिस्ट्रीब्यूशन के समय रेम्यूनरेशन थी एसेट रियलाइज का वन परसेंट, वो तो हर बार आएगा, बट आपके पास जो टेन परसेंट था वो जो पार्टनर्स को देंगे जब उनकी बारी आएगी उस पर दिया जाएगा, और उस पर ten by hundred and ten हो जाता है, क्योंकि जितना पार्टनर्स को दोगे उसका टेन परसेंट है। तो हमारी जेब में एक तरीके से अगर एक सौ दस पड़े तो सौ पार्टनर्स को देंगे, दस की रेम्यूनरेशन है, तो इसलिए ten by hundred and ten कर देते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो ये आपके पास क्वेश्चन हो जाता है। देन नेक्स्ट बेटा थ्योरी क्वेश्चन था एलएलपी का वाला आपके पास, short note on designated partners in a limited liability partnership and what are their liabilities. तो शॉर्ट है एक बार के लिए आपका क्वेश्चन, इसको पढ़ लेते हैं। कई बार फोर टू फाइव मार्क्स का क्वेश्चन जो आता है चॉइस वाले में उसमें आ जाता है पेपर के अंदर। तो बेटा यहाँ पे बड़ा क्लियरली लिखा हुआ है, डेजिग्नेटेड पार्टनर कौन है, एनी पार्टनर जो designated as such pursuant to section seven of the LLP, and उसके हिसाब से एलएलपी के पास कम से कम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स होंगे जो इंडिविजुअल्स होंगे, एंड उसमें से कम से कम एक जो होता है वो क्या होता है, रेजिडेंट होता है। प्रोवाइडेड एलएलपी में जिसमें सारे पार्टनर्स ही बॉडी कॉर्पोरेट है, बेसिकली मान लीजिए कंपनीज वगैरह है आपके पास जो एलएलपी मिलकर बना रही है, या जिसमें से एक या उससे ज्यादा पार्टनर इंडिविजुअल्स है एंड बॉडी कॉर्पोरेट है।
उसमें से कम से कम दो इंडिविजुअल जो पार्टनर्स है उस एलएलपी के और नॉमिनीज है उस बॉडी कॉर्पोरेट के, वो एक्ट करेंगे एज डेजिग्नेटेड पार्टनर। तो ये डेजिग्नेटेड पार्टनर के बारे में, क्योंकि डेजिग्नेटेड पार्टनर की कुछ लाइबिलिटीज होती है एलएलपी में, वो नीचे आ रही है। तो उनकी क्या बेसिकली है, they are responsible for all the acts, matter and things as required to be done by LLP in respect of compliance of the provisions of this act. तो बेसिकली जितनी भी कंप्लायंसेस करनी है उसमें ये लोग बेसिकली लायबल होंगे, रिस्पॉन्सिबल होंगे, इंक्लूडिंग कोई डॉक्यूमेंट फाइल करना है बेसिकली बेटा, रिटर्न है, स्टेटमेंट है, कोई भी रिपोर्ट वगैरह जो इस एक्ट के अंदर बताई गई है। And liable to all the penalties which are imposed on the LLP for any contravention of those provisions. और कल को अगर कोई डिफॉल्ट होता है एलएलपी के द्वारा तो वो किसको पकड़ेंगे, बेसिकली वो फाइन पेनल्टी किसके ऊपर लगने की बात हो रही है, designated partner, because he is the person who is responsible. तो वो एक थ्योरी क्वेश्चन आपके पास था, जनरल था, सिर्फ रीड करना है हमने अपने पास जो है और आपके पास आंसर हो जाता है। Now next जो क्वेश्चन है बेटा वो आपके पास है ईसॉप वाले चैप्टर को लेके, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान, जहां पे टर्म्स की डेफिनेशन पूछे वेस्टिंग पीरियड और ग्रांट डेट। वेस्टिंग पीरियड होता है बेटा एक तरीके से पीरियड ऑफ बेसिकली परफॉर्मेंस, जितने दौरान के अंदर में आपके पास वेस्टिंग और मतलब जितने दौरान एम्प्लॉय सर्विसेज बेसिकली परफॉर्म कर रहे हैं, कंडीशंस पूरी होगी तो they will be able to get the ESOP. और ग्रांट डेट होते हैं जिस दिन स्कीम बेसिकली अनाउंस करी जाती है in the front of employees, तो वो आपके पास रहता है। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है वेस्टिंग पीरियड है time period between the grant date and the date जिस दिन सारी कंडीशंस जो है वो सेटिस्फाई हो जाएगी, तो वो बीच का पीरियड बेसिकली ग्रांट डेट के बाद से लेके जब तक एक्सरसाइज पीरियड शुरू नहीं होता। Grant date, date at which the enterprise and its employees agree to terms of an employee share based payment plan, तो जिस दिन वो एग्री कर रहे हैं स्कीम अनाउंस करी जा रही है। ग्रांट डेट पे enterprise confer to on the employees the right to cash और share provided the specified conditions if any are met, ठीक है ना। तो जिस दिन वो स्कीम अनाउंस कर रहे हैं कि कल को तुम कंडीशंस पूरी करोगे तो तुम्हें शेयर्स मिलेगा या कैश मिलेगा, जो भी है। If that agreement is subject to approval process, grant date is the date जब अप्रूवल होगा। अगर कल को हमने बोला भाई जब तक अप्रूवल नहीं आएगा शेयर होल्डर्स का तब तक बेसिकली आपका शुरू नहीं होगा, तो जब अप्रूवल होगा तब से ग्रांट डेट वो मानी जाएगी, तब से शुरू होगा पीरियड, ठीक है ना। नेक्स्ट आपके पास बेटा आसान क्वेश्चन था एक, खर्चे को लेके यहाँ पे बात होनी थी। तो 100 स्टॉक ऑप्शंस है to each of its 1000 employees, एक अप्रैल 18 को ग्रांट करे, कंडीशन है कि 2 सालों तक रहना। फेयर वैल्यू ऑप्शन की सीधा दे दिया 18 पे, तो फेयर वैल्यू ऑप्शन मतलब डायरेक्ट एक्सपेंस जो बुक करना है। एंड एक्सरसाइज प्राइस कितना है बेटा, 55 rupees per share, exercise price है 55 per share. Number of employees expected to satisfy service condition है 930 ईयर 1 में, 850 ईयर 2 में, जबकि 880 एम्प्लॉइज ने एक्चुअली कंप्लीट करा 2 साल का पीरियड। कह रहे जी खर्चा बता दीजिए, तो बेटा पहले साल तो जो एक्सपेक्टेड है उसके हिसाब से हो जाएगा which is 930, हम इतने को लेके चलेंगे, बट सेकंड ईयर में तो जितनों ने एक्चुअली कंप्लीट करी कंडीशन उसके हिसाब से होगा which is 880, तो उसके हिसाब से खर्चा रिकॉर्ड करना है हमने। तो 930 एम्प्लॉइज है, आपके सारे एम्प्लॉय को कितने ऑप्शन देने की बात करें, खर्चा कितना रिकॉर्ड करना है 18 है, और पहले साल कितना रिकॉर्ड करेंगे टोटल खर्चे का आधा, क्योंकि 2 साल का वेस्टिंग पीरियड है, और सेकंड ईयर में टोटल करना है जितना पहले साल कर चुके होंगे वो माइनस हो जाएगा, ठीक है ना। तो वही हमें बेसिकली खर्चा बताना है यहाँ पे। तो क्वेश्चन जो है पहले साल में जैसे मैंने कहा था nine thirty into hundred into आपके पास एटीन करेंगे, नाइन्टी थ्री थाउजेंड इंटू एटीन ये टोटल हो गया, इसका आधा करना है बेटा क्योंकि दो सालों में खर्चा रिकॉर्ड करना है तो उसका आधा हो गया। फिर अगले साल जब गए तो एटी, एट एटी ने करा, बेसिकली जो टिकट है उसी का होगा, एक्चुअल हो जाएगा जब खत्म होता है वेस्टिंग पीरियड, इंटू अठारह के हिसाब से टोटल आ गया, इतना आप पहले साल रिकॉर्ड कर चुके हो तो वो माइनस हो जाएगा और इस साल का आ गया। तो फाइनली हमारा आंसर बना पहले साल खर्चा रिकॉर्ड होगा एट थर्टी सेवन, अगले साल रिकॉर्ड होगा सेवन फोर्टी सेवन। तो एंट्री डल रही होती है employee compensation expense to employee stock option outstanding for recognition of the expenditure at the end of the year. So ये आपके पास क्वेश्चन था, आसान सा क्वेश्चन था, जैसे मैंने कहा इसके साथ आपका ये वाला क्वेश्चन खत्म हो जाता है, ठीक है। Then जो अगला क्वेश्चन है that is from the buyback of securities. तो बायबैक में से आपका क्वेश्चन है, बेसिकली एक कंपनी वृद्धि इंफ्रा लिमिटेड के बारे में बात हो रही है, नॉन लिस्टेड कंपनी, इंफॉर्मेशन दी जा रही है। एसेट्स है बेटा land building, plant machinery, investment, trade receivable, inventory, cash and cash equivalent. One lakh equity shares है, बायबैक का क्वेश्चन है तो obviously main concentration is on the equity shares. Security premium दिया हुआ है तीन लाख, जनरल रिजर्व है, पीएनएल है, डिबेंचर्स है, अनसिक्योर्ड लोन और ट्रेड पेबल। तो बैलेंस शीट बेसिकली आप उसमें वैल्यूज वैल्यूज लिख दी, उसे कोई फॉर्मेट में बना के नहीं दिया, टोटल करके नहीं दिया। वैसे कह रहा है कंपनी ने अनाउंस करा बायबैक पंद्रह हजार इक्विटी शेयर्स का पंद्रह रुपए पर शेयर पे, और उसके लिए उन्होंने सारे इन्वेस्टमेंट्स को बेच दिया ढाई लाख रुपए पे। पच्चीस सितंबर को बायबैक अचीव हो गया। एक मई को जाके वन फुल्ली पेड शेयर दे रहे दस वाला by way of bonus for every eight equity shares held by the share holder. तो बायबैक के बाद बोनस आ रहा है। सो बेसिकली बायबैक में जो हम कंप्लायंस के लिए सीआरआर में ट्रांसफर करेंगे तो वो सीआरआर वाला अमाउंट यूज हो जाएगा for the purpose of bonus issue later on. तो एंट्रीज मांगने की बात हो रही है आपके पास। तो बेटा ढाई लाख की इन्वेस्टमेंट बेची जा रही है और अगर देखें तो इन्वेस्टमेंट्स आपके पास टोटल में है दो लाख की, तो फिफ्टी थाउजेंड का प्रॉफिट है। फिर हम बायबैक करेंगे पंद्रह हजार शेयर्स का, जो कि करना कितना है पंद्रह रुपये में। तो if we see the entries, तो हम आंसर पे चलते डियर। हम एंट्रीज अगर देखें तो सबसे पहले जो इन्वेस्टमेंट बेची थी टू लाख वाली, टू आपके पास टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पे एंट्री क्या बनी, बैंक में आया बेटा टू फिफ्टी, इन्वेस्टमेंट बेची दो लाख वाली, फिफ्टी थाउजेंड का प्रॉफिट हो गया जो पीएल में चला जाएगा। फिर आपने जो बायबैक कर रहे हो फिफ्टीन थाउजेंड शेयर्स, वो आपके पास पंद्रह रुपए पे कर रहे हो तो फिफ्टीन थाउजेंड इंटू टेन यहाँ आ गया, फिफ्टीन थाउजेंड इंटू फाइव आपका प्रीमियम ऑन बायबैक में आ गया, जो कि सिक्योरिटी प्रीमियम से राइट ऑफ किया जाता है, तो सिक्योरिटीज प्रीमियम में आपके पास डेबिट यहीं कर दिया, या प्रीमियम ऑन बायबैक में डाल दो, अलग से राइट ऑफ के एंट्री डाल दो, ड्यू करा, फिर आपके पास ये कैंसिल हो गया, equity share buyback to bank करके पे कर दिया आपने। Then आपने वन फिफ्टी, क्योंकि कंडीशन क्या आपका सेक्शन सिक्सटी एट का, भाई जितनी फेस वैल्यू के शेयर्स आपने बायबैक करे या तो उतनी फेस वैल्यू के शेयर्स जितना पैसा आप डाल दीजिए, या आप उतना अमाउंट सीआरआर में ट्रांसफर कर दीजिए ताकि आप प्रॉफिट्स को ब्लॉक कर दीजिए, and this is for the protection of outsiders. तो वो जनरल रिजर्व या PNL free reserve to CRR करा जाता है, तो वो उतना वन फिफ्टी चला गया।
नाउ हमारा बेसिकली बोनस आ रहा है बेटा। अब बोनस के लिए अगर हम देखें तो हमारे पास टोटल में जो शेयर्स है वो कितने बचते हैं? टोटल हमारे बेटा शेयर्स थे वन लाख I think one lakh में से अगर हम बात करें पंद्रह हजार जो शेयर्स है वो तो आपके बायबैक हो गए। स्कीम थी वन फॉर एवरी एट, तो one zero six two five shares बनते हैं, दस रुपए के हिसाब से one zero six two five zero हो गया। इतने का बोनस दिया आपने तो उसकी एंट्री क्या बन गई? सीआरआर डेबिट हो गया, क्योंकि सीआरआर का इकलौता यूज क्या है, बोनस के लिए यूज होना। तो सीआरआर टू आपके पास bonus shares, basically bonus to share holder और bonus to share holder to equity share capital आ गया, ठीक है ना। सीआरआर में 150 डाला था हमने, ट्रांसफर किया था, तो उसमें से one zero six two five zero use हो गया, बाकी अभी बचा रहेगा, वो कल को बाद में कभी बोनस देंगे तो इस्तेमाल कर लिया जाएगा। तो बायबैक का पॉइंट भी आ गया और साथ में क्वेश्चन अटैच कर देता है बोनस इशू का, वो भी, क्योंकि कंपनी ऐसा ज्यादातर करती है बेटा कि जब बायबैक करते हैं उसके इमीडिएटली कुछ समय के बाद बोनस देते हैं ताकि सीआरआर जो है वो इस्तेमाल कर लिया जाए, ठीक है ना। तो वो आपके पास क्वेश्चन ये वाला हो जाता है हमारा बायबैक का। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है that is about equity shares with differential rights. बार बार आपके पास रिपीट होता है बेटा ये क्वेश्चन RTP के अंदर ही। एक तो ये है what do you mean by equity shares with differential rights, वो बता दीजिए, एक्सप्लेन इन ब्रीफ। तो ऑब्वियसली आपके पास जो शेयर्स डिफरेंशियल राइट्स के बेस पे इशू करे जा रहे हैं, डिसिमिलर राइट्स जो है उनके डिविडेंड वोटिंग या अदरवाइज, ठीक है ना। तो हमने वोटिंग राइट्स वगैरह उनके अलग रखे हुए हैं या डिविडेंड का अलग है या अदरवाइज आपके पास वो होते हैं इक्विटी शेयर्स में डिफरेंशियल राइट्स जो हम अपने पास कंपनी इशू कर सकती है। और फिर एक आपके पास प्रैक्टिकल सा क्वेश्चन आ गया यहाँ पे, बड़ा आसान सा है। चार बेसिकली है शेयर होल्डर जिनका इक्विटी कैपिटल है इस रेशो में, और चार है जिनका प्रेफरेंस शेयर्स है उनका इस रेशो में। प्रेफरेंस वालों का वोटिंग राइट्स आते हैं स्पेसिफिक केस में, लाइक वाइंडिंग अप है या रिडक्शन के बारे में बात आ रही है, उनका शेयर्स को रिड्यूस करें तो उन उन केसेस में उनके पास वोटिंग राइट्स आते हैं। तो वहां पे कैसे आपके पास रेजोल्यूशन पास करने के लिए कैसे रहेंगे टोटल राइट्स, तो उसको लेके क्वेश्चन है। तो अगर पेड अप कैपिटल कंपनी की 120 लाख है और प्रेफरेंस 60 है, तो बताइए वोटिंग राइट्स कैसे हो गए अगर वाइंडिंग अप का रेजोल्यूशन पास करना है, क्योंकि यहाँ पे प्रेफरेंस वाले को बता देगा बेटा। यहाँ पेड अप कैपिटल का मतलब जब लिया जाता है तो ऑलवेज हमारा इंस्टीट्यूट इसको क्या लेता है, इक्विटी ओनली। वैसे तो paid up means equity plus preference, but preference वो अलग से ही दे रहा, तो यानी कि this is only equity. तभी हमारी जो है वो रेशियो एक तरीके से वन ट्वेंटी टू सिक्सटी बन जाएगी, टू इज टू वन, और फिर बाद में अलग से डिवाइड कर देंगे। तो one twenty is considered paid up equity only and sixty is considered preference. तो इन दोनों का बेसिकली रेशियो होगी टू इज टू वन, और इसमें जो इंडिविजुअल शेयर होल्डर थे चार चार उनको डिवाइड कर दिया जाएगा। तो पहले चार हमारे थे बेसिकली किसके, इक्विटी वाले, अगले चार हमारे आगे प्रेफरेंस वाले, तो वो उन उनके में बेसिकली ट्रांसफर कर दिया गया, उनका पता चल गया कितना है। तो finally we can put the ratio, finally we can put out the percentage, उसमें कोई वो दिक्कत नहीं है। तो ये आपके पास निकल के आ गया कि इनके क्या वोटिंग राइट्स रहेंगे अगर रेजोल्यूशन पास करना है तो। तो उसे आप परसेंटेज में भी डिसाइड कर सकते हो। अल्टीमेटली क्या है यार, सौ परसेंट में से two third sixty six point six seven percent अगर प्रिसाइजली बोलूँ तो इक्विटी का है, और thirty three point three three percent preference का है। उसके आगे में उनकी जो रेशियो है जो भी दी हुई है थर्टी थर्टी ट्वेंटी ट्वेंटी वो बट गया, और उनका जो थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री था वन थर्ड उसको बांट दिया फोर्टी थर्टी टेन ट्वेंटी में। तो वो आपके पास अल्टीमेटली पता चल गया भाई किसके पास कितना परसेंटेज ऑफ राइट होगा, ठीक है ना।
Then अगला क्वेश्चन बेटा अमेलगमेशन का है, सिमिलर है बट आपके पास एक बार क्वेश्चन को पढ़ते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। मोहन लिमिटेड इंफॉर्मेशन दे रहा है ईयर एंड की, शेयर कैपिटल में इक्विटी शेयर से 10 वाले और प्रेफरेंस शेयर से 10 वाले। पीएनएल का तो डेबिट बैलेंस है, डिबेंचर्स है, interest payable basically outstanding interest है, ट्रेड पेबल है, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट हो गया, गुडविल, इन्वेंट्री, ट्रेड रिसीवेबल और बैंक। तो ये बेसिकली इंफॉर्मेशन दे रखी है। अब कह रहे हैं एक नई कंपनी रवि लिमिटेड बन रही है, ऑथोराइज शेयर कैपिटल उसकी 4 लाख रुपए और डिवाइडेड है 40,000 शेयर्स ऑफ 10 ईच के नाम से। तो ये ऑथोराइज कैपिटल दे दी उन्होंने नई कंपनी जो बनी है। नई कंपनी एक्वायर करेगी एसेट लायबिलिटीज को on the terms. Mohan limited के डिबेंचर्स को देंगे सिमिलर डिबेंचर्स न्यू कंपनी में, और जो एक्रूड इंटरेस्ट है जो दिख रहा था मैं आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, उसके बदले इक्विटी शेयर्स मिल जाएँगे इक्वल अमाउंट के पार पे। तो जो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट भी ट्रांसफर होकर आ रहा है, पर उसके बदले क्या दे रहे हैं हम, इक्विटी शेयर्स दे देंगे उनको। ट्रेड पेबल्स को दे रहे हैं 12,000 इक्विटी शेयर्स पार पे in full and final settlement of their claim. तो ट्रेड पेबल्स को इफेक्टिवली, अ, 1,20,000 की वैल्यू के इक्विटी शेयर्स दे देंगे, ठीक है। प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को भी equal number of equity shares मिलेंगे इशूड एट पार, तो प्रेफरेंस वालों को भी इक्विटी शेयर दे रहे हैं। जो डिविडेंड था एरियर में 3 सालों का, preference share holders agree to forgo dividend for 2 years, for balance के लिए डिविडेंड के लिए इक्विटी शेयर्स इक्वल अमाउंट के मिल जाएँगे। तो 3 सालों का डिविडेंड वैसे उनका चल रहा है, पिछले सालों का जो पेंडिंग है, 2 सालों का तो वेव करा दिया, उसका कुछ नहीं होना, जो 1 साल का उसके बदले भी हम इक्विटी शेयर्स ही दे रहे हैं, तो उससे परचेज कंसिडरेशन बढ़ जाएगी इफेक्टिवली, ठीक है। इक्विटी शेयर होल्डर्स को 1 शेयर दे रहे हैं at par for every 3 shares held in the Mohan limited, और उनको 3 के बदले 1 शेयर दे रहे हैं। करंट एसेट्स को बेटा टेक ओवर होगा बुक वैल्यू पे, एक्सेप्ट इन्वेंट्री को छोड़कर, जिसे 10% कम पे लेके आएँगे। गुडविल एलिमिनेट कर दी जाएगी। प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट को इतनी वैल्यू में टेक ओवर कर रहे हैं। रिमेनिंग इक्विटी शेयर्स कंपनी के पब्लिक को दिए जाएँगे पार पे फुली पेड। तो बेटा हमें ये चेक करना पड़ेगा कि भाई टोटल जो ऑथराइज कैपिटल है जो इस न्यू कंपनी के वो 40,000 शेयर थी, इसमें से कितने हमने परचेज कंसिडरेशन में यूज कर लिए प्रेफरेंस और इक्विटी को देखे, कितने ट्रेड पेबल और बेसिकली आपके पास अलग से दे दिए हमने, ठीक है ना, आपके पास डिबेंचर होल्डर्स को जो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट के लिए, बाकी हमने पब्लिक को इशू कर दिए, तो वो भी आपके पास चीज है। एक्सपेंसेस 5,000 के जो है वो मेट होंगे from the bank balance of Mohan limited, तो 5,000 का खर्चा तो मोहन लिमिटेड अपने बैंक बैलेंस से खुद दे रहा है। This is to be adjusted from the bank balance of Mohan limited before acquisition by Ravi. तो इफेक्टिवली 5,000 बैलेंस कम होने के बाद जा रहा है, तो खर्चा जो बंद होने का है वो इफेक्टिवली पुरानी कंपनी खुद बियर कर रही है। हमें बना दीजिए रियलाइजेशन अकाउंट और equity share holder account in the books of Mohan limited, और बैंक अकाउंट और balance sheet with notes account in the books of Ravi limited. तो नई की में बैंक अकाउंट और बैलेंस शीट, और पुरानी की में बेसिकली रियलाइजेशन और इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट। तो बेटा सबसे पहला काम हमेशा क्या होता है, परचेज कंसिडरेशन, और यहाँ पे बेसिकली आपका नेट पेमेंट मेथड एक तरीके से लग रहा है क्योंकि वो बता रहा है कि प्रेफरेंस और इक्विटी को क्या-क्या दिया जा रहा है। तो सबसे पहले वो आ गया, तो प्रेफरेंस वालों को तो equal number of equity share दिए जा रहे हैं, साथ में प्रेफरेंस डिविडेंड के भी 1 साल के मिलेंगे, और इक्विटी वालों को 1 फॉर एवरी 3 है। तो यहाँ पर हमारे पास अगर हम देखें तो ये आपके पास नंबर ऑफ शेयर दिए हुए थे। हम आंसर में जाके देखते हैं तो इस पे realisation equity share holders basically से पहले मैं अपने पास चलता हूँ बेटा परचेज कंसिडरेशन में। तो परचेज कंसिडरेशन में प्रेफरेंस वाले जो थे वो 6000 थे बेसिकली एक तरीके से, वो 6000 आपके पास कितने वाले थे, 10 वाले, उनको वो भी क्या दे रहे हैं, 6000 इक्विटी शेयर्स ही दे रहे हैं, और एक साल के डिविडेंड का आ जाएगा जो बनता है उसके बदले भी इक्विटी शेयर्स आएंगे। तो 6000 इक्विटी शेयर 10 वाले और एक साल का जो डिविडेंड है उसके बदले भी इक्विटी शेयर्स आ गए। और इक्विटी वालों को तो क्या मिल रहा है, 30,000 शेयर्स है, 1 फॉर एवरी 3, 10 के हिसाब से 10,000 शेयर। तो ये टोटल परचेज कंसिडरेशन हमारी निकल के आ गई, ये परचेज कंसिडरेशन है। अब जो पुराने वाले बंद करने हैं, पहले तो पुरानी फर्म को बेसिकली पुरानी कंपनी को बंद करना है, तो वहां पे क्या हुआ, सारी बुक वैल्यूज आ जाएगी बेटा, टू गुडविल है, टू प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, जितनी चीजें दी है, डिबेंचर्स, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, ये सारी चीजें यहाँ पे आती जाएगी। आपके पास इन्वेंट्री था, ट्रेड रिसीवेबल था, आपके पास टू बैंक भी बेसिकली यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। यहाँ पे चाहे टोटल भी आ जाएगा, मैं दूसरा तरीका भी बता देता हूँ अभी। ट्रेड पेबल आ गया, बायर अनलिमिटेड परचेज कंसिडरेशन आ गया अल्टीमेटली। प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का बेटा आएगा ये डिफरेंस, क्यों आएगा, क्योंकि प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का अगर अकाउंट बनाऊंगा तो उनकी टोटल वैल्यू 60,000 है, पर 60,000 के बदले उनके लिए जो कंसिडरेशन आ रही है वो 65,400 आ रही है, क्योंकि जो डिविडेंड के नाम के जो एक साल का था उसके बदले इक्विटी शेयर है, तो 5400 का जो एक्स्ट्रा एक तरीके से लॉस एक तरीके से बॉन्ड करा जा रहा है इक्विटी के द्वारा, तो उससे लॉस उनका बढ़ गया, 25,000 हो गया। इक्विटी वालों में क्या आया, इक्विटी शेयर कैपिटल आई, पीएनएल का डेबिट आ गया। ये खर्चे का यहाँ जरूर दिखा दिया, पर ये बड़ा क्लियरली लिखा है बेटा, आप इसे रियलाइजेशन के थ्रू भी कर सकते थे, क्योंकि खर्चा जब पे कर रहे हैं आप एंट्री के डालोगे सीधा रिलेशन टू बैंक, तो वहीं दिखा दीजिए ना आप। आपको यहाँ पे 15 तो ये दिख रहा है जो टेक ओवर हो रहा है, और 5 यहीं पे दिखा देते जो पे किया खर्चे के नाम का, तो आपका लॉस ना यहीं पे 30 आ जाता बेटा, तो फिर आपको यहां ना दिखाना पड़ता, फिर यहां ना आता, यहीं पे आपका 30,000 आ रहा होता रियलाइजेशन लॉस। और फाइनली इनको क्या मिल गया, इनकी इक्विटी शेयर्स, और ये टैली हो जाता। देखिए करने का आसान कारण क्या, तरीका क्या होता है, आप सबसे पहले जो एग्जिस्टिंग बैलेंस शीट है उसे ट्रांसफर कर दो, रियलाइजेशन में चले गए सारे asset liabilities, equity share capital reserve surplus चले गए इक्विटी शेयर होल्डर में, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल चली जाती है प्रेफरेंस शेयर होल्डर में। फिर परचेज कंसिडरेशन आई जो मिली, प्रेफरेंस वालों की पहले बांट दी, क्योंकि अगर वो ज्यादा आ रही है उनकी कैपिटल के बदले तो ऑटोमेटिकली उतना डिफरेंस रियलाइजेशन में चला जाएगा। फिर इक्विटी को क्लोज कर दो, वो रियलाइजेशन का लॉस या प्रॉफिट जो भी है वो चला जाएगा रियलाइजेशन अकाउंट से इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट में, वहां उनको कंसिडरेशन दे दो, आपका equity share holder account tally हो जाएगा। तो वो एक तरीका आपके पास जो रहता है हम करते हैं हमेशा। नाउ जो रवि लिमिटेड की बुक्स है, यहाँ पे आपके पास बेटा बैंक अकाउंट मांगा है, पर उसके लिए हमें थोड़ा सा शेयर्स वाला ध्यान रखना है कि कितने शेयर्स किस किस को दिए, क्योंकि टोटल 40,000 थे ऑथराइज, पर कितने शेयर्स हमने औरों को दे दिए, तो वो चीज़ आपके पास ध्यान रखनी थी। तो टोटल फोर्टी थाउजेंड में से दो हज़ार हमने एक्रूड इंटरेस्ट वालों को दिए, ट्वेंटी थाउजेंड की वैल्यू थी तो उसके बाद आगे ट्रेड पेबल वालों को बारह हज़ार दिए, ठीक है ना, बारह हज़ार शेयर लिखे थे। ये परचेज कंसिडरेशन में दिए थे छह हज़ार और फिर फाइव फोर्टी हमने दिए थे किसको, प्रेफरेंस को, और दस हज़ार हमने दिए इक्विटी वालों को। टोटल देने के बाद ये बाकी किसको दिए, उसने लिखा है पब्लिक को दिए जा रहे हैं पार पे ही फॉर कैश, तो एंट्री होगी bank to equity share capital. तो ये आपके पास ध्यान रखना है। तो वो आपके पास चीज आ जाती है entry bank to equity share capital, जो कि यहाँ पर बैंक अकाउंट में एक तो जो बैलेंस टेक ओवर हो क्या है वो, और जो शेयर्स इशू करे वो, तो टोटल बैंक बैलेंस हो गया। अब जब बैलेंस शीट में आएंगे तो शेयर कैपिटल तो बेटा पूरी चार लाख आ गई, ठीक है। यहाँ पे एक छोटी सी चीज आती है, सर आपने एक चीज तो टैली भी करनी चाहिए थी ना, आपको कंसिडरेशन नेट पेमेंट मेथड से मिली, एसेट लाइबिलिटीज की वैल्यूज बता दी, टेकन ओवर कितनी है, तो आपको डिफरेंस भी तो निकालना पड़ेगा। गुडविल कैपिटल रिजर्व आ सकता है ना, गुडविल कैपिटल रिजर्व का डिफरेंस बेटा आता है अगर कंसिडरेशन नेट पेमेंट से निकाली हो, नेट पेमेंट से, और एसेट लाइबिलिटीज टेकन ओवर की वैल्यू अलग दे रखी हो, तो आपको डिफरेंस देखना पड़ेगा गुडविल या कैपिटल रिजर्व आ रहा है, क्योंकि ये ऑब्वियसली आपके पास नेचर ऑफ परचेज है, मर्जर तो है नहीं, क्योंकि वैल्यूज चेंज कर दी, जैसे इन्वेंट्री की लिखा था, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट की चेंज कर दी, तो वो निकालना पड़ेगा before you actually make the balance sheet. तो उसके लिए यहाँ पे इंस्टीट्यूट ने किया नहीं, पर आपको अपने पास करना है बेटा, और ये मैंने अपने पास यहाँ पे बना के दिखा दिया, जिसे आप अपने पास ऐसा फोटो के तौर पे अपने पास खींच के रख सकते हो, ठीक है ना, या वीडियो पॉज करके नोट कर सकते हो। तो ये निकालना है। पीपी की वैल्यू क्वेश्चन आई थी, इन्वेंट्री की वैल्यू उसने बोला था दस परसेंट कम, ट्रेड रिसीवेबल है, बैंक है, ट्रेड पेबल जो हम दे रहे हैं उनको शेयर्स दे रहे हैं बारह हजार दस वाले, डिबेंचर और आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, इन दोनों को तो बेसिकली हम क्या ही दे देंगे बेटा, शेयर्स ही दे देंगे। तो ये हमारा टोटल नेट एसेट्स हो गए और यही हमारी पीसी थी, तो इसीलिए कोई डिफरेंस नहीं है। आ, हो सकता था डिफरेंस होता, अगर कंसिडरेशन ज्यादा होती तो बाकी गुडविल आया था, जो उसकी गुडविल है वो तो उसने बोल ही दिया एलिमिनेट कर दो, पर डिफरेंस में आ जाता, या अगर कंसिडरेशन कम होती तो हमारा कैपिटल दोबारा होता, पर वो वर्किंग नोट बनाना जरूरी है, उसके बिना बैलेंस शीट कैसे बना दोगे, नहीं तो, क्योंकि कंसिडरेशन निकली है नेट पेमेंट से, एसेट लाइबिलिटीज अलग से टेक ओवर करो, तो डिफरेंस तो चेक करना पड़ेगा ना, तो वो किया हुआ नहीं था, इसलिए वो मैंने यहाँ पे आपके पास बना के दिखाया हुआ है, ठीक है ना। तो ये चीज का ध्यान रखना है। और फिर अब आप बैलेंस शीट बना सकते हो जिसमें शेयर कैपिटल आ गई, डिबेंचर दिख जाएंगे बेटा दो लाख के, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट और ट्रेड पेबल नहीं आएगा क्योंकि उनको शेयर्स दे दिए तो वो खत्म हो गए। पीपी आ गया आपके पास, इन्वेंट्री दस परसेंट कम, ट्रेड रिसीवेबल आ गया, और बैंक का बैलेंस तो बैंक अकाउंट ही बना दिया हमने, तो वो आपके पास बन जाएगा, ठीक है। ट्रेड पेबल फिर से बोल रहा हूँ, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट खत्म हो जाते हैं because उनको क्या दे दी हमने, इक्विटी शेयर्स दे दिए। तो इसके साथ आपका ये जो अमेलगमेशन का क्वेश्चन था, ऑब्वियसली नोट्स टू अकाउंट तो बन जाने आपके पास, वो आपके पास कंप्लीट हो जाता है। अच्छा क्वेश्चन था, but obviously step by step करें। देखिए हम पुरानी कंपनी की बुक्स भी मांगी, नए वाले की भी आपकी मांगी, तो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है क्वेश्चन, बट अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो गलती नहीं होती हमारी, ठीक है ना। Then जो अगला क्वेश्चन है बेटा उस पर चलते हैं, that is for the chapter internal reconstruction. तो यहाँ पे रीऑर्गेनाइज कर रहे हैं owing to because huge losses हो रहे हो। बैलेंस शीट दे रखी है बेटा आपके पास जो है कंपनी की, इन द आपके पास, अ, शेड्यूल 3 फॉर्मेट के हिसाब से। शेयर कैपिटल है, रिजर्व सरप्लस का लॉस है, ये सबके नीचे नोट दिए हुए, लॉन्ग टर्म बोरिंग का भी नोट है, करंट लायबिलिटीज में ट्रेड पेबल और बैंक ओडी है। इधर आपके पास एसेट्स वगैरह आ गए, पीपी इंटेंजिबल इन्वेस्टमेंट्स है, इन्वेंट्री ट्रेड रिसीवेबल है। तो शेयर्स में तो बेटा दो है, इक्विटी वाले 20,000 है, प्रेफरेंस वाले 15,000 और इनका डिविडेंड 4 सालों से एरियर में है। इधर सिक्योरिटी प्रीमियम का बैलेंस है और पीएनएल का डेबिट दिया। लॉन्ग टर्म बोरिंग में डिबेंचर्स और आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है। वैसे आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट यहाँ नहीं आना चाहिए, वो अदर करंट लायबिलिटी में आना चाहिए, पर वो यहाँ पे दिखा रहा है, चलो कोई दिक्कत नहीं, तो वो हमें पता चल गया। पीपी में आपके पास ये तीन आपके पास एसेट्स है जो बता दिए, free hold property, lease hold property और प्लांट मशीनरी। इनटेंजिबल में गुडविल है और एक इन्वेस्टमेंट है। तो हमें चीज़ें उसने बैलेंस शीट में आके दे दी। जब भी बेटा देखो शेड्यूल 3 के हिसाब से क्वेश्चन में आता है तो क्वेश्चन एक बार देखने में लंबा आता है, बट ऑब्वियसली आपको थोड़ा ध्यान से देखनी होती है वैल्यूज कौन सी कहाँ लिखी है। कईयों के नोट बने तो नोट पे देखना पड़ेगा, जिसका नोट नहीं दिया हुआ ऑब्वियसली वो आपके पास डायरेक्टली वैल्यू बैलेंस शीट में होती है, ठीक है ना। नाउ अप्रूवल ऑफ कोर्ट की बेसिकली कोर्ट के बाद आपका जो स्कीम है प्रेजेंट हो रही है रिडक्शन की, वो स्कीम आपके पास बता रखे है। नीचे क्वेश्चन में जो रिक्वायरमेंट है बेटा अगर आप देखेंगे तो जर्नल एंट्रीज मांगी है और फिर बैलेंस शीट मांगी है। ऑब्वियसली अगर जर्नल एंट्रीज ठीक हो गई तो बैलेंस शीट तो इफेक्टिवली आपका उसको ध्यान में रखते हुए बनी जाएगी। तो जर्नल एंट्रीज में एक एक करके देखते हैं। प्रेफरेंस शेयर्स को रिड्यूस करके लेके बेटा ढाई रुपये पर शेयर पर, रिड्यूस टू है, बाय नहीं है। तो 10 वाला अगर शेयर है तो ढाई पे चला गया, साढ़े सात रुपए की रिडक्शन होगी। और इक्विटी शेयर्स को 1 रुपए पे ले गए तो 9 रुपए की रिडक्शन हो गई। तो एंट्रीज आ जाएगी। तो यहाँ पर मैं एंट्रीज पे अगर चलूं, सबसे पहले आपके पास प्रेफरेंस शेयर्स में अगर आप देखेंगे बेटा 15,000 शेयर थे 10 वाले, उसके बदले 15,000 दे दिए ढाई वाले, बाकी आपका साढ़े सात रुपए की रिडक्शन है वो कैपिटल रिडक्शन में चला गया। इक्विटी वाले जो शेयर्स है 20,000 शेयर थे 10 वाले, उसके बदले 20,000 दिए एक वाले, 9 रुपये रिडक्शन में चला गया। तो मैंने वो वैल्यूज आपके सामने लिख दी, दो लाख ट्वेंटी और वन एटी, इतना कैपिटल है। क्योंकि जब तक शेयर होल्डर्स वेवर नहीं देंगे तब तक लॉसेज को कैसे राइट ऑफ करेंगे, जो मेन मकसद होता है स्कीम का वो यही होता है, ठीक है ना। तो ये दो एंट्रीज आ गई। Then one new equity share of 1 rupee was issued for the arrears of preference dividend for the past 4 years. तो चारों सालों का जो प्रेफरेंस डिविडेंड बनता है उसमें हम एक नया शेयर दे रहे हैं 1 रुपए वाला, उसके बदले तो अल्टीमेटली हमें प्रेफरेंस डिविडेंड निकालना पड़ेगा। कितना बनता है बेटा, वो पंद्रह हजार बेसिकली 1,50,000 कैपिटल है, डेढ़ पर आठ परसेंट के हिसाब से, तो अल्टीमेटली आपके पास अमाउंट आ गया 1,50,000 की प्रेफरेंशियल कैपिटल थी, 8% और 4 सालों का था। इसमें कोई वेवर नहीं है, अगर वेवर होता है ना तो उसकी कोई एंट्री नहीं डलती, यहाँ पूरे को सेटल कर रहे हैं। 1 रुपए का वाले शेयर इक्विटीज वाले जो हमारे नहीं बने तो एंट्री आ गई capital reduction to equity share capital 48,000 जी।
वेवर नहीं है बेटा, अगर वेवर होता है तो उसकी कोई एंट्री नहीं आती, बोलता है ना क्वेश्चन कई बार फॉरगो कर दिया जी, आधा फॉरगो कर दिया, सेवेंटी फाइव परसेंट फॉरगो कर दिया, बाकी के बदले शेयर दे रहे, तो जितने के बदले दे रहे उसी की एंट्री आती है capital reduction to equity share capital. फिर नेक्स्ट कह रहे हैं सिक्योरिटी प्रीमियम कोई भी यूटिलाइज कर लिया और ट्रांसफर कर दिया कैपिटल रिडक्शन में, वो अल्टीमेटली हम वैसे लास्ट में भी कर देते, वो उसने यहीं पे बोल दिया सिक्योरिटीज प्रीमियम को खत्म कर दिया टू कैपिटल रिडक्शन में ट्रांसफर कर दिया जी, तो वो भी हमारा मदद कर दिया जाएगा बाद में लॉसेस को राइट ऑफ करने के लिए। फिर उसके बाद क्वेश्चन क्या रहा है, जो डिबेंचर होल्डर्स है उन्होंने फ्री होल्ड प्रॉपर्टी को टुक ओवर करा कितनी वैल्यू में, सेवेंटी फाइव थाउजेंड में, और पे कर दिया बैलेंस कंपनी को after deducting the amount due to them. तो बेटा अगर फ्री होल्ड प्रॉपर्टी अगर हम देखें क्वेश्चन में कितने की है, फ्री होल्ड प्रॉपर्टी को सेवेंटी फाइव में लेके जा रहे हैं वो लोग, तो वन ट्वेंटी की चीज है जिसे सेवेंटी फाइव में लेके जा रहे हैं, पर उनको हमने देना कितना था फिफ्टी फाइव। अब फिफ्टी फाइव थाउजेंड के बदले उन्हें एक एसेट दिया जिसकी वर्थ वैसे किताबों में वन ट्वेंटी, हमने लगाई सेवेंटी फाइव, फिफ्टी फाइव के बदले सेवेंटी फाइव की चीज दे दी, तो बाकी बीस हजार पे वो हमें वापस कर रहे हैं कैश में, बेसिकली वो पेमेंट कर देंगे। तो वही एंट्री हमारे पास आ गई। तो डिबेंचर्स को खत्म करने के लिए उनको डेबिट किया, फ्री होल्ड प्रॉपर्टी को खत्म करने के लिए वो हो गया वन ट्वेंटी, वो क्रेडिट हो गया। जो फ्री होल्ड प्रॉपर्टी की वैल्यू कम लगाई वो कैपिटल रिडक्शन में चली गई, वन ट्वेंटी की चीज को सेवेंटी फाइव पे लगाया। आप इसे तोड़ तोड़ के भी एंट्रीज में दिखा सकते हो। और बाकी जो वो पे कर रहे हैं वो बैंक में आ गया बेटा ट्वेंटी थाउजेंड, सेवेंटी फाइव में चीज लेके जा रहे हैं जबकि उनको देने थे फिफ्टी फाइव, तो वो एंट्री एक ही बना दी। नहीं तो आप अपने पास क्या कर सकते हो, जैसे मैंने बोला तोड़ तोड़ के दिखा दीजिए, वैसे भी हो जाता है, ठीक है ना। तोड़ तोड़ के कैसे आएगा, सबसे पहले फ्री होल्ड प्रॉपर्टी की वैल्यू कम करो तो capital reduction to freehold property, फिर डिबेंचर होल्डर्स का अमाउंट ड्यू करो, debenture outstanding interest to debenture holder, फिर दिखा दो डिबेंचर होल्डर्स को फ्री होल्ड प्रॉपर्टी दे दी सेवेंटी फाइव में, तो वो एंट्री आ गई। उनको जितना देना था फिफ्टी फाइव उसके बदले सेवेंटी फाइव दे दिया तो बीस हजार वो हमें नगद देंगे, तो एंट्री आती है बैंक टू डिबेंचर होल्डर। वो हम तोड़ तोड़ के अपने पास सीख लेते हैं कई बार जब क्वेश्चन मैं आपके पास क्लास में कराता हूँ, यहाँ पे एक एंट्री भी आप दिखा सकते हो, बट अंडरस्टैंडिंग होना जरूरी है बस, ठीक है। Then जो नेक्स्ट था यहाँ पे प्लांट मशीनरी को write down two rupees one lakh कर दिया, तो ये हम ये सारे राइट ऑफ इकट्ठे डाल सकते हैं। इन्वेस्टमेंट्स को बेच दिया बेटा थर्टी टू में, तो ये एंट्री तो दिखाई जा सकती है। तो इन्वेस्टमेंट्स बेसिकली आपके पास जो है थर्टी टू में बेची जा रही है, फोर्टी वाली, तो आठ हज़ार का लॉस कहाँ चला गया कैपिटल रिडक्शन में, ठीक है ना। Then goodwill और ऑब्सोलीट स्टॉक जो है दस हजार का वो राइट ऑफ कर दिया, तो प्लांट मशीनरी को भी कम किया, गुडविल को तो बेसिकली आपने राइट ऑफ ही कर दिया, और ऑब्सोलीट स्टॉक दस हजार का आपने वो भी राइट ऑफ कर दिया। तो प्लांट मशीनरी बेसिकली वन थर्टी से वन लाख पे आगे थर्टी होगी कम, गुडविल खत्म कर दी, और इन्वेंट्री भी दस हजार का जो पुराना स्टॉक था वो खत्म कर दिया आपने नाइन्टी थाउजेंड। फिर आपके पास बेटा अगली चीज जो आ रही है वो ये है, कंटिजेंट लायबिलिटी जिसकी कोई प्रोविजन नहीं बनाई हुई वो सेटल हुई सात हज़ार में, तो एक पे कर रहे हैं, और एक उसमें से अमाउंट सिक्सटी थ्री हंड्रेड रिकवर हो रहा है इंश्योरेंस से। तो अल्टीमेटली आप चाहे दो एंट्रीज दिखा दो, कैपिटल डिडक्शन टू बैंक और बैंक टू कैपिटल डिडक्शन, नहीं तो यहाँ पे आपके पास दिखा दिया कॉन्टिजेंट लायबिलिटी पहले पे करी टू बैंक सात हजार, फिर हमें basically bank capital deduction to contingent liability आ गया सात हजार, तो कॉन्टिजेंट लायबिलिटी डेबिट क्रेडिट करके खत्म हो गया, सिक्सटी थ्री हंड्रेड मिले, सात सौ नेट में कैपिटल डिडक्शन में जा रहा है बेटा, नेट में सात सौ ही है। अब अगर आप इसकी दो एंट्रीज दिखाते हो तो एंट्री दिखाते कैपिटल डिडक्शन टू बैंक और बैंक टू कैपिटल डिडक्शन, आप ये दिखा दो, बात एक है नेट में कैपिटल डिडक्शन में सात सौ ही जाएगा, मतलब बैंक से सात सौ रुपये बेसिकली हो रहा है नेट में बैंक में इफेक्ट, और सात सौ रुपये कैपिटल डिडक्शन में जा रहा है, ठीक है। फिर आपके पास पीएनएल को बेटा ऑटोमेटिकली राइट ऑफ करना ही करना है, इसमें कोई वो है ही नहीं बात, वो तो मेन मकसद ही स्कीम का होता है कि नुकसान को राइट ऑफ करना, वो एटी था। और फाइनली जो बैलेंस है कैपिटल डिडक्शन का कहाँ चला गया बेटा, कैपिटल रिजर्व में, ये आपके पास कैपिटल रिजर्व में जाके खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो वो आपके पास हो जाता है। क्वेश्चन ने साथ के साथ बैलेंस शीट भी मांगी थी, तो बेटा उसमें कोई ऐसा बताने वाली चीज़ नहीं है, वो अपडेटेड वैल्यूज आ जाएगी। याद रखना होता है कि ऊपर आपके पास एंड रिड्यूस लिखा जाता है, ठीक है। शेयर कैपिटल आ जाएगी, जितनी भी आपके पास थी एक एक रुपए के शेयर थे या प्रेफरेंस के 2.5 वाले थे। रिजर्व सरप्लस में तो कैपिटल रिजर्व ही आ गया, शेयर कैपिटल भी आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे आपके पास किस तरफ से बन रही है। सिक्सटी एट थाउजेंड इक्विटी शेयर्स और बेटे प्रेफरेंस शेयर ढाई रुपये वाले तो वो आ गया, यहाँ कैपिटल रिजर्व आ गया, ठीक है। देन इधर लॉन्ग टर्म बोरिंग तो खत्म हो गया, तो दिखाने की जरूरत नहीं है। Trade payable as it is है। बैंक ओवरड्राफ्ट में बेटा 90 दिखाया हुआ है, पर अल्टीमेटली क्या है, यहाँ पर इंस्टीट्यूट ने हल्की सी गलती क्या कर दी, बैंक ओडी भी दिया था और हमारा बैंक बैलेंस भी आया, जैसे इन्वेस्टमेंट्स वगैरह बेची हमने और चीज़ें जो एलिमेंट्स करे, हमें डिबेंचर होल्डर ने पैसा दिया था 20, तो हम क्या कर सकते थे, नेट करके दिखा सकते थे। यहाँ पे क्या किया हमारे पास इंस्टीट्यूट ने आंसर लेते हुए बैंक ओडी अलग दिखा दिया और जो बैंक बैलेंस है बेटा वो अलग दिखा दिया जो हमारे पास आ रहा है फाइनली एडजस्टमेंट्स करने के बाद। आप नेट करके दिखा सकते हो, ठीक है ना, क्योंकि है तो बैंक बैलेंस ही। तो बैंक का ये सारी ट्रांजेक्शन का बैलेंस करके आ रहा था। ट्वेंटी जो मिला था डिबेंचर होल्डर से मिला था, उनको ज़्यादा की फ्री होल्ड प्रॉपर्टी दी थी, बाकी थर्टी टू थाउजेंड इन्वेस्टमेंट बेची थी और वो सात सौ का वो जो कंटीजेंट लायबिलिटी को मीट करके सेटल हो रहा था, ठीक है ना। तो आप वो बैंक ओडी से नेट कर सकते थे। बाकी जो आपके पास है एसेट्स में इन्वेंट्री ट्रेड रिसीवेबल आ गया, ट्रेड रिसीवेबल में कुछ नहीं हुआ था, इन्वेंट्री दस हज़ार से कम हुई थी वो आ गया, और प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में जो फिक्स एसेट्स है रिवाइज वैल्यू वो आ गया, ठीक है जी। सो ये आपके पास क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो जाता है। और वैसे देखिए मैं क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर रहा, पर यह है कि आपको बताते चल रहा हूँ मैं उस क्वेश्चन के अंदर क्या था कि एक बार के लिए हमारे माइंड से वो गो थ्रू होते रहे जो क्वेश्चन है, ठीक है। देन नेक्स्ट जो है बेटा क्वेश्चन था लिक्विडेशन ऑफ कंपनी से, आसान क्वेश्चन है। आपका ट्रायल बैलेंस दिया हुआ है, liquidator final statement of account मांगा है, जिसके अंदर डेबिट क्रेडिट करके वैल्यूज है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है पच्चीस सौ प्रेफरेंस शेयर से सौ वाले फुली पेड अप, इक्विटी के अंदर चार हजार सौ वाले तो फुली पेड अप है, पर चार हजार सौ वाले फिफ्टी पेड अप है, तो इनसे फिफ्टी रुपीज मंगा सकते हैं अगर जरूरत पड़ेगी तो। फिर प्लांट स्टॉक डेटर क्रेडिटर है, बैंक बैलेंस इंपॉर्टेंट हो गया जो पहले से है।
मॉर्टगेज लोन है, आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी फॉर एक्सपेंस है, पीएनएल का बेसिकली डेबिट दे रखा है। क्या कह रहे हैं आपको फॉलोइंग पॉइंट्स, 21 जनवरी को लिक्विडेटर ने प्लांट बेचा बेटा, स्टॉक बेचा 10% कम पे, 80% डेटर का रियलाइज हुआ और खर्चा उस पर कलेक्शन पे किया। ठीक है जी, ये आपको वैल्यूज दे दी जिससे हमारे पास ये पता चल जाएगा कितने पैसे आ रहे हैं। तो ये जब हम बनाते हैं तो वहाँ पे बैंक बैलेंस पहले से पड़ा था, प्लांट के 590 आए, डेटर्स का 80% करके उसका खर्चा माइनस कर दिया तो वो वैल्यू आ गई, और स्टॉक का बेटा 90% उसने बोला तो ये आ गया, सारे पैसे हमारे पास रिसीव हो गए, ये सारे पैसे आ रहे हैं एसेट्स बेच कर, तो ये पॉइंट यूज हो गया हमारे पास, ठीक है ना। फिर जो पे लाइबिलिटीज में पेमेंट्स की बात हो रही है, पेमेंट साइड की, लोन मॉर्गेज डिस्चार्ज करा 31 जनवरी को along with interest for 6 month, तो 6 महीने के इंटरेस्ट के साथ पे कर रहे हैं। क्रेडिटर्स को 5% कम पे किया और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस को 20% लेस पे किया। तो ये बता रहा है आपको चीज़ें कितने कितने में हम पे कर रहे हैं। और लिक्विडेशन का खर्चा जो है 3600 है। रेमुनरेशन बेटा हम बाद में आते हैं क्योंकि वो प्रेफरेंस इक्विटी के ऊपर है, तो ये चीज़ें मैं पहले डाल देता हूँ सेकंड पॉइंट की और थर्ड का खर्चा। तो खर्चा दिखा दिया 3600 का, रेमुनरेशन बाद में आएगी। मॉर्टगेज लोन का बेटा 460 और 6 महीने का इंटरेस्ट जो था वो दिखा दिया। क्रेडिटर्स को बेटा उसने कहा था 5% कम है और जो ये वैल्यू थी, और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस को भी 20% कम पे था, तो ये पेमेंट आ गई। फिर आते हैं प्रेफरेंस होल्डर्स पे, जिनको उसका कैपिटल का पैसा दिया जा रहा है जो आपके पास आ रहा था पूरा, और एक साल का प्रेफरेंस डिविडेंड आ गया, वो पे हो गया। अब हमारे पास क्वेश्चन ने क्या बोला था, प्रेफरेंस डिविडेंड को एक साल का दे दिया, उसने बोला था रेमुनरेशन जो है वो 4% on disbursement to share holders है प्रेफरेंस इक्विटी, मतलब जितना प्रेफरेंस इक्विटी वालों को दोगे उसका 4% देना है, पर excluding preference dividend subject to minimum of 20 and liquidator की रेमुनरेशन को राउंड ऑफ करना है टू मल्टीपल ऑफ 10। तो उसने कंडीशन डाल दी, एक तो जितना प्रेफरेंस इक्विटी वालों को दोगे उसका 4% देना है, पर प्रेफरेंस डिविडेंड का नहीं देना, मतलब कि सारी रिसीट्स में से सारे खर्चे माइनस कर दो पेमेंट्स, प्रेफरेंस डिविडेंड भी माइनस कर देना, तो अमाउंट जो आएगा वो क्या होएगा, जो प्रेफरेंस को सिर्फ कैपिटल का देना और इक्विटी वालों को देना, उस पे 4% है जितना दोगे, तो जो बचा होगा उस पे क्या करोगे, four by one zero four. साथ में वो वैल्यू कम से कम 20 होनी चाहिए, मतलब अगर वो 20 से कम होएगी बेटा तो मिनिमम 20 देनी है, और जो वैल्यू अगर आ रही है, अगर ऊपर जा रही है वो मान लो 22,000 23,000, वो round off to nearest multiple of 10 भी करना है। तो इस चीज का ध्यान रखना है यहाँ पे। तो हमारा जो वर्किंग नोट बनता है बेटा, वर्किंग नोट में हमारी ये टोटल रिसीट्स है, रिसीट साइड की पेमेंट्स जो करी ये खर्चा था, ये आपके पास हमने मॉर्टगेज लोन क्रेडिटर करा और प्रेफरेंस डिविडेंड भी देखिए माइनस कर दिया।
अब ये पैसा बचा है जो प्रेफरेंस की कैपिटल वालों को देना और इक्विटी वालों को देना। इसका क्या करा, four by one zero four, और ये कितना बनता है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ट्वेंटी और बीस हजार which ever is higher, minimum बीस था, ज्यादा ही आ रहा है, और वो पच्चीस हजार बीस रुपए मल्टीपल ऑफ टेन में आ गया। तो ये माइनस करके बाकी आपके पास प्रेफरेंस का और ये इक्विटी का आ गया। अब इक्विटी में क्या था, दो थे बेटा, एक आपके पास हंड्रेड वाले फुली पेड अप थे, एक हंड्रेड वाले फिफ्टी पेड अप थे। तो बेसिकली उसका ध्यान हमें रखना था। तो वो नोशनल कॉल मंगाई, टोटल आया, डिवाइड बाय आठ हजार करा तो इतना रिफंड पर शेयर आ गया, ठीक है ना। तो जो हंड्रेड वाले थे बेसिकली उनको आपके पास रिफंड की बात हो रही है, और जो दूसरे वाले थे उनसे फिफ्टी मंगा रहे थे और इतना रिफंड करना था। तो नेट आपके पास चीज़ आ जाएगी। तो नेट में हमने क्या किया, फुली पेड वालों को तो पूरा रिफंड कर दिया, और जो पार्टली वाले थे उनसे फिफ्टी मंगा रहे थे तो इतना फिफ्टी नेट करके हो गया। तो ये फाइनली आपके पास हो गया, कंप्लीट हो जाएगा क्वेश्चन, साथ में रेमुनरेशन भी हो गई। ध्यान रखने वाले पॉइंट क्या थे मैं दोबारा बताऊंगा आपको। मेन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तो बेटा आपके पास था जो रेमुनरेशन थी, वहां पे एक्सक्लूडिंग प्रेफरेंस डिविडेंड बड़ा क्लियरली लिखा था। बच्चा क्या गलती करता है, वो प्रेफरेंस इक्विटी के टोटल से पहले भी four by one zero four लगा देता है। प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करना ही करना था क्योंकि उस पर क्वेश्चन ने बोला था। मिनिमम ट्वेंटी की कंडीशन थी, चाहे यूज नहीं हो पाई, हो सकती थी अगर वो बीस से कम आती तो, वो ध्यान रखना था। बाकी जो क्रेडिटर्स को पाँच परसेंट कम, आपके पास आउटस्टैंडिंग तो बीस परसेंट कम, लोन मॉर्गेज को छः महीने का एक्स्ट्रा इंटरेस्ट, जो पैसे आ रहे थे स्टॉक के आपके पास डेटर्स के, वो छोटी छोटी चीजें थी। एग्जिस्टिंग बैंक बैलेंस का ध्यान रखना था। तो उसके साथ आपके पास क्या है, ये वाला लिक्विडेशन का क्वेश्चन स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट का कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। Then banking company का बेटा बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है ये वाला। तो, तो क्वेश्चन दे रहा है फॉरवर्ड बैंक लिमिटेड इंफॉर्मेशन दे रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी की, बिल डिस्काउंटेड की वैल्यू दे दी, रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड, ये ओपनिंग आ गया बेटा, this is opening rebate, और इतना इस साल मिला, ये रिसीव्ड ड्यूरिंग the year की वैल्यू दे दी। हमें क्लोजिंग निकालना होगा जिसके लिए इंफॉर्मेशन में बिल डिस्काउंट की इंफॉर्मेशन दे रहा है, वैल्यू ऑफ बिल्स है, ड्यू डेट है और रेट ऑफ डिस्काउंट है। तो हमें क्या करना है, डेज आफ्टर थर्टी फर्स्ट मार्च करना है, वही उसने बोला रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड निकाल दो, three sixty five days in year लेना और एंट्रीज डाल दो। तो बेटा बड़ा आसान सा क्वेश्चन है ये तो हमारा। रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, हमें simply days after thirty first March लेना। तो बेटा ड्यू डेट दी हुई है, डेज आफ्टर थर्टी फर्स्ट मार्च निकाला, P into R into T किया, टेन नाइन्टी फाइव जैसे ही वैल्यू है, फोर्टीन परसेंट रेट है और seventy six by three six five question निकाला। तो मैंने एक दिखा दिया, सारे ऐसे निकल के टोटल आ गया। तो जितना इस साल में डिस्काउंट मिला उसके अंदर इतना क्या अगले साल से पर्टेनिंग है, अगले साल से पर्टेनिंग है। यही होता है आपका रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड, कि जो करंट ईयर में डिस्काउंट ऑन बिल्स की इनकम आई है, रिसीव हुई है, उसमें से अगले साल को कितना पर्टेन करता है, that is a pre received income. वो इस साल इनकम रिकॉर्ड नहीं कर सकते, वो अगले साल की है। तो सबसे पहले एंट्री जब डली, ओपनिंग रिबेट को इस साल की इनकम बनाया तो उसका बैलेंस क्रेडिट था तो डेबिट करके टू इस साल इनकम अकाउंट में लेके। क्लोजिंग रिबेट की एंट्री क्या करी, जो अभी निकाला, इनकम को कम करने के लिए डेबिट किया और rebate on bill discounted create कर दिया, which is a pre received income, balance sheet में लायबिलिटी साइड आ जाएगा। और ये एडजस्टमेंट्स करने के बाद फाइनली अमाउंट कहाँ चला गया बेटा, पीएनएल में, जो कि अल्टीमेटली क्या है आपके पास ओपनिंग प्लस कितना मिला माइनस क्लोजिंग, वो पीएनएल में चला गया। ठीक है जी। सो ये तो बहुत क्वेश्चंस करते हैं हम अपने पास लेक्चर के दौरान भी, और ये जनरली आपके पास इंस्टीट्यूट पूछता है, and these are bonus marks. ऐसे क्वेश्चन में हम एटलीस्ट एक्सपेक्ट नहीं करते कि हम गलती करके आए बेटा एग्जाम में, ठीक है ना। सो ये क्वेश्चन हो जाता है आपका। Then अगले वाला आसान है बेटा, कैश क्रेडिट अकाउंट के बारे में बताना है कि वो एनपीए है कि नहीं है। तो यहाँ तो आपकी कंडीशंस क्या थी, कंडीशन है या तो आपके पास जो बेटा आउटस्टैंडिंग बैलेंस वही हमारा ज्यादा है sanction limit oblique drawing power से, या दूसरा था कि बैलेंस कम है पर तब एनपीए कब बन सकता है, या तो आपके पास जो है इंटरेस्ट जितना लगा हम बेसिकली उसे पे ही नहीं कर पाए, मतलब जो टोटल आपके पास क्रेडिट्स है बेसिकली वो आपके पास कम है इफेक्टिवली, ठीक है ना, या तो कोई क्रेडिट नहीं है या जो क्रेडिट है वो सफिशिएंट नहीं है टू कवर द इंटरेस्ट। तो अगर मैं सिंपली बोलूं आपका बेटा अमाउंट आउटस्टैंडिंग जो है वो तो इन दोनों से बेसिकली कम ही है, तो इस बेस पे एनपीए नहीं बनेगा। पर अगर देखो इंटरेस्ट लगा 320 का, पर जो पैसा डिपॉजिट करा अकाउंट में वो 180 करा, तो we were not able to at least service the interest. इसका मतलब we are not able to at least pay for the interest जो पीरियड का है for a period of 90 days, तो वो आपका क्या बन जाएगा, एनपीए बन जाएगा इस क्वेश्चन के अंदर, तो ये एनपीए कहलाया जाएगा। सो, यहाँ पर हमारे पास लिखा है बेटा यही है, cash credit account is NPA because the credit in the account is not sufficient to cover the interest debited during the period and it is for overdue period of 90 days. तो अल्टीमेटली आपके पास वो 90 डेज के बेस पे ये क्या बन गया, क्या कहलाया जाएगा, इट विल बी एनपीए। हमेशा बेटर होता है कि आप कंडीशन लिख दो, हम वो अपने पास चार्ट वगैरह के थ्रू मैं आपको सिखाता हूँ कि दो कंडीशन है, अगर बैलेंस ही ज़्यादा था तो बन जाता, या बैलेंस कम है पर या तो क्रेडिट नहीं हुआ या जो क्रेडिट है वो सफिशिएंट नहीं है टू कवर द इंटरेस्ट, तो आपका क्या बन जाएगा, एनपीए बन जाएगा, ठीक है। देन अगला बेटा क्वेश्चन है एनबीएफसी से रिलेटेड, ओन्ड फंड की कंप्यूटेशन को लेके। तो कह रहा है ओन्ड फंड पूछा है, नेट ओन्ड फंड नहीं पूछा, दोनों चीजों में फर्क होता है थोड़ा सा, वो रिवाइज भी करा दूँगा। पेड अप कैपिटल है, फ्री रिजर्व है, सिक्योरिटी में कैपिटल रिजर्व बेटा सिर्फ सेल ऑफ एसेट्स वाला लेते हैं वो दिया हुआ है, कंपल्सरी कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर भी दिया, रीवैल्यूएशन रिजर्व दिया, रीवैल्यूएशन रिजर्व बेटा इसमें आता नहीं है, और कैपिटल रिजर्व सिर्फ सेल वाला आता है वो आपके पास यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये वैल्यूज हमारे पास सारी ऐड हो जानी है, तो 400, 200, 50, 50, 100 ये टोटल करके पाँचों वैल्यूज आ गया। बस रीवैल्यूएशन रिजर्व यहाँ पे नहीं आना था। नेट ओन फंड क्या होता है, वैसे यहाँ पे इंफॉर्मेशन उसकी है भी नहीं। नेट ओन फंड होता है ओन फंड में से जितनी इन्वेस्टमेंट इन ग्रुप कंपनीज हमने करी है excess of 10% of own fund वो माइनस कर दी जाती है, तो आया था नेट ओन फंड। वो यहाँ इंफॉर्मेशन नहीं दी, यहाँ आसान था, paid up capital, free reserve, security premium, capital of sale वाला और कंपल्सरीली कन्वर्टेबल प्रेफरेंशियल, वो आ गया। रिवैल्यूएशन रिजर्व नहीं आता, ठीक है ना। देन अगले वाला तो बिल्कुल ही आसान है बेटा, ये हमारे पास प्रोविजन की कंप्यूटेशन को लेके है। यहाँ पे हमें बड़ा क्लियरली पीरियड ओवरड्यू दिया हुआ है, हमें इसकी स्लैब्स बेटा होती है 0 टू 12, 12 टू 24, 24 मतलब एक एक साल के गैप के बाद है, और रेट्स होते हैं 0, 10, 40, 70, 100। तो वो हमारा सीधा नेट बुक वैल्यू के ऊपर आपके पास लग जाता है, तो ये नेट बुक वैल्यू के ऊपर हमारा रेट लग जाएगा, एप्लीकेबल है डिपेंडिंग ऑन वो कौन से स्लैब में फॉलो कर रहा है, ठीक है ना। तो ये हमने लगा देना है इस पर, वो दिए हुए है। तो इसके हिसाब से आपके पास पहले का 0 है वो अप टू 12 है, फिर 24 पे 10% लग गया नेट बुक वैल्यू के ऊपर, फिर आपके पास 40% है वो 24 टू 36 हो गया, फिर 36 टू 48 पे 70 है, वो वैल्यूज निकलती जा रही है, और लास्ट वाले पे मोर देन 48 पे बेसिकली 100% आ गया। तो आसान सा क्वेश्चन 4 से 5 नंबर का आता है एग्जाम में, बोनस मार्क्स अल्टीमेटली प्रोविजन को कंप्यूट करने के। फिर से बोलूंगा स्लैब रेट्स क्या है, 0 टू 12 मंथ्स 0% है, 12 टू 24 10% होता है नेट बुक वैल्यू का, इंटरेस्ट वाला इस क्वेश्चन में कोई रेलिवेंस नहीं होता। 24 टू 36 आप मंथ्स का आपके पास बेटा 40 होता है, फिर 70 होता है 36 टू 48 और मोर देन 48 100% है। बस वो याद रखने हैं, अप्लाई करने हैं, आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे ना बैंकिंग एनबीएफसी में तो काफी चीजें वो रेट्स याद रखने हैं प्रोविजन वगैरह के, और वो काफी बार प्लेन क्वेश्चंस आ रहे होते हैं। तो ये आपका वन ऑफ those question था वो। देन नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आपका कंसोलिडेशन से रिलेटेड है, आसान क्वेश्चन है ये वाला भी। क्वेश्चन है ए लिमिटेड ने एक्वायर करे 70% इक्विटी शेयर्स बी लिमिटेड के 20 रुपए पे, फेस वैल्यू 10 वाली है वैसे, 31 मार्च को 140 लाख में। Calculate the amount of share of A limited and minority interest in the assets, also compute goodwill capital reserve. तो हमें बेसिकली कॉस्ट ऑफ कंट्रोल भी पता करना है, goodwill capital reserve for acquisition of the shares. Information दे रखी है, property plant equipment, investment, current asset, loan advances, debentures और करंट लायबिलिटी। तो बेटा यहाँ से तो क्या निकल जाएगा सबसे पहले नेट एसेट्स। ये टोटल नेट एसेट्स का हमने 70% एक्वायर करा है सिंपली 20 रुपए पर शेयर के हिसाब से हमारे पास है बेसिकली 140 लाख हमने में खरीदे, ठीक है ना। तो ये हम अपने पास बात कर लेते हैं। तो जब हमने निकाला सबसे पहले तो नेट एसेट बेटा बेसिकली बन के आए 340, नेट एसेट बन के आए 340। अब माइनॉरिटी वालों का तो इसमें 30% है, वो तो बात ही क्लियर होगी, वो तो बात खत्म हो गई। अब हमारा कितना है, 70% है, और 70% के बदले हमने कितना दिया बेटा, 140। तो बेसिकली आपके पास कैपिटल रिजर्व आ गया क्योंकि हमने पैसे कम दिए एज कंपेयर टू कितना रहा। तो आप अगर ये करते कॉस्ट ऑफ कंट्रोल में जितनी कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है माइनस नेट एसेट, तो वो आपका नेगेटिव बनता है, नेगेटिव इज कैपिटल रिजर्व। अगर दूसरा आता है आपके पास तो वो गुडविल बन जाता है बेसिकली, अगर पैसे ज़्यादा दिए होते हैं, ठीक है ना। तो ये आपके पास आसान सा क्वेश्चन था, मैं पूछा ही ये था, शेयर की बात पूछी थी, गुडविल कैपिटल रिजर्व पूछा था, ठीक है ना, वो आपके पास चीज़ आ जाती है। नंबर ऑफ शेयर्स वगैरह के निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ी हमारे को, खरीदा था 20 रुपए पे, आप निकाल सकते थे नंबर ऑफ शेयर्स वगैरह कितने हैं, उसका रेलिवेंस ही नहीं था यहाँ पे, तो वो जरूरत नहीं पड़ी। देन आपके पास बेटा क्वेश्चंस रिलेटिंग टू अब आ रहे हैं हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, जो लास्ट सेट बचता है, क्योंकि नंबर ऑफ चैप्टर्स हमारे पास 9 चैप्टर है तो उन सबके क्वेश्चंस आ गए। अब हमारे पास कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है यहाँ पे, तो उससे रिलेटेड अब हम क्वेश्चंस डिस्कस करने जा रहे हैं जी, ठीक है। तो सबसे पहले ए एस फोर का यहाँ पे दिया हुआ कह रहा है a case is going on between ABC Limited and tax department claiming the exemption for certain items for the year 1920. The court has issued the order on 15 April and rejected the claim of the company. Accordingly, company is liable to pay additional tax. The financial statements approve कब हुई बेटा? 31 मई को। 31 मई को अप्रूव हो रही है और कोर्ट का ऑर्डर बेटा पहले आ गया, मतलब साल खत्म होने के बाद पर अप्रूवल से पहले, ठीक है। क्या कंपनी को अकाउंट कर लेना चाहिए फॉर टैक्स इन द 1920 और क्या वो अगले साल करेगा? तो बेटा it will be adjusting event, because adjusting event क्या होता है, जिसका आपके पास condition is existing on the balance sheet date, case तो चल रहा था, एंड जिसका एडिशनल एविडेंस ऑब्टेन हो गया basically before the approval of final account, तो वो 31 मई से पहले आ गया 15 अप्रैल को, तो logically we should provide for in 1920। तो उसको लेके क्वेश्चन है। तो यहाँ पर to decide whether event adjusting और नॉन एडजस्टिंग कंडीशंस का एविडेंस होना चाहिए और वो event must be related to period ending on reporting date. तो ये एडजस्टिंग इवेंट की हमें डेफिनेशन देनी है, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होगी बेटा। Court order is conclusive evidence which has been received before the approval of financial statement since liability is related to earlier year. It will be adjusting event and इसको एडजस्ट करा जाएगा 1920 में ही। तो आप हमेशा क्या लिखेंगे, हमेशा करने का तरीका क्या होता है, पहले हमेशा लिखोगे आप अपने पास एप्लीकेबल प्रोविजन। वहां पर वैसे अगर मैं पैरा नंबर बोलूँ तो पैरा 8 आपके पास एडजस्टिंग इवेंट की डेफिनेशन देता है, वो लिख दिया कि where the event is providing additional evidence of the condition existing on the balance sheet date. और फिर हमने बता दिया भाई condition existing on balance sheet date क्या है, जो केस चल रहा है, एडिशनल एविडेंस क्या है, जो कोर्ट का ऑर्डर आ गया बिफोर द अप्रूवल, तो ये क्या बन गया एडिशनल बेसिकली एडजस्टिंग इवेंट, और इसकी एडजस्टमेंट हमें पिछले साल ही कर देनी चाहिए जी, ठीक है। देन अगले वाला जो है बेटा वो बी बेसिकली यहाँ पे, अ, गलत बेसिकली लिखा हुआ है, वो है एक्चुअली में आपका क्वेश्चन ए एस फोर वाले से ही है, या ए वन ए एस ट्वेंटी नाइन बोल सकते हो, वो ए एस फाइव वाले में यहाँ पे बात करी हुई है। X Y Z limited is in the process of finalising its account for the year ended thirty first March twenty. Company advice मांग रही है, ऐसा हम सेम क्वेश्चन अपने पास ए एस ट्वेंटी नाइन में भी कराया था, फोर में ही बात कर लेते हैं हम लोग। कंपनी का tax assessment for assessment year 17-18 complete हुआ था 14 फरवरी 20 को, डिमांड है 5.4 करोड़ की। कंपनी ने इंटायर अमाउंट दे दिया बेटा under protest without prejudice to its right of appeal.
कंपनी ने फिर अपील फाइल करी wherein the grounds of the appeal covered 3.7 crore. बेटा ऑर्डर आया 5.4 करोड़ का, आपने 3.7 करोड़ की तो अपील फाइल कर दी। अब जितने की तो आपने बेटा अपील ही फाइल कर दी, मतलब आप जितनी लायबिलिटीज एक्सेप्टेंस नहीं दे रहे वो अभी भी एक तरीके से पेंडिंग हो गया, वो आपकी कंटिजेंट लायबिलिटी में चला जाएगा, क्योंकि अभी उसका डिसीजन आना बाकी हो गया, क्योंकि उतने के आपने माने नहीं आप पिछले वाले से, तो आपने उसके लिए अपील फाइल कर दी। और जितने की आपने अपील फाइल नहीं करी, मतलब बेसिकली आप उतनी लायबिलिटी एक्सेप्ट कर चुके, तो उतने की प्रोविजन बना दीजिए, उतने की प्रोविजन बना दीजिए। और जो आपने अमाउंट अभी अंडर प्रोटेस्ट दे रखा है, क्योंकि एडवांस के रूप में देना पड़ता है पहले ही, वो आपका एडवांसेस में दिख जाएगा। तो सिंपल सी चीज है, जितने की अपील फाइल नहीं करी वो प्रोविजन, जितने की फाइल कर दी अपील वो कंटिजेंट लायबिलिटी अभी, और जितना एडवांस दे रखा है वो लोन्स एडवांसेस में हमारी बैलेंस शीट में दिख जाता है। तो वही आपके पास आंसर है। Since the company is not appealing against the addition of 1.7 crore, वो तो आपका प्रोवाइड फॉर एक्सपेंस करके खर्चा डल जाएगा इस साल में। जितना अमाउंट पे करा अंडर प्रोटेस्ट वो लॉन्ग टर्म लोन एडवांसेस में आ जाएगा, शॉर्ट टर्म में डिपेंडिंग अपॉन कैसे हो रहा है, और कंटिजेंट लायबिलिटी साथ में अलग से आ जाएगी 3.7 करोड़ की। तो वो आपके पास चीजें बन जाती है। हमारे को तीन चीजें बतानी है यहाँ पे, तीनों हमने यहाँ पे बता दी, ठीक है ना। Then अगला बेटा ए एस सेवन का है क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन है। Sky Limited belongs to heavy engineering contractors specializing in construction of flyover. The company just entered into a contract with a local municipal corporation for building a flyover. तो बेसिकली कंपनी ने कॉन्ट्रैक्ट एंटर करा फ्लाईओवर बनाने के लिए, कोई एक्टिविटी अब तक शुरू ही नहीं हुई। As per term Sky Limited को बेसिकली मिलेंगे एडिशनल 50 लाख रुपए अगर कंस्ट्रक्शन फ्लाईओवर की बेटा फिनिश कर दी हमने within a period of 2 years from the commencement of the contract. अगर हमने बेसिकली 2 साल के अंदर कमेंस कर दिया, कंप्लीट कर दिया कॉन्ट्रैक्ट, तो हमें एडिशनल रेवेन्यू बेसिकली मिलेगा कितना, 50 लाख रुपीस, ठीक है ना। बेसिकली ये क्या है, एक तरीके का इंसेंटिव है। Accountant wants to recognize the revenue since in the past company has been able to meet similar targets very easily. अपना ओपिनियन बताइए। तो बेटा ए एस सेवन क्या बोलता है? ए एस सेवन बड़ा क्लियरली बोलता है जहां इंसेंटिव की बात आ रही है, आपने अभी तक काम शुरू नहीं किया, तो क्या एज ऑन डेट आपको लग रहा है आप काम कंप्लीट कर दोगे? नहीं। पुराना एक्सपीरियंस से बात की बात है, वो हम नहीं देखते। हम ये बोलते हैं इस कॉन्ट्रैक्ट में हम तब इंसेंटिव को रिकॉर्ड करने की बात करते हैं अगर कॉन्ट्रैक्ट उस स्टेज पे पहुंच चुका है, सफिशिएंटली एडवांस हो गया कि आपको पूरा विश्वास है कि अब आप काम टाइम पे कंप्लीट करके इंसेंटिव आपको मिल जाएगा। आप ये तो ना पिछली परफॉर्मेंसेस के बेस पे अगला रेवेन्यू भी रिकॉर्ड कर लेंगे। तो मान लीजिए 2 साल में कंप्लीट करना है तो 50 लाख मिलेंगे। अब आपके पास 1.5 साल के अंदर में मान लीजिए, या फर्स्ट ईयर एंड पे, फर्स्ट ईयर एंड पे आपने 70% काम कंप्लीट कर लिया, कर लिया 70% काम कंप्लीट फर्स्ट ईयर एंड पे, तो अब हाँ यार पता है यार अब मैं दूसरे साल के अंदर बचे हुए 30% को भी कर लूंगा, तो उस केस के अंदर आप रिकॉर्ड कर सकते हैं इंसेंटिव को, अदरवाइज नहीं कर सकते। अभी तो काम शुरू भी नहीं किया, तो यहाँ पर आप नहीं कर सकते, because वो तभी होता है जब कॉन्ट्रैक्ट सफिशिएंटली एडवांस हो चुका है और हमें लगता है कि हम कंप्लीट कर देंगे।
So according to A seven incentive payments are additional amount payable to contractor अगर specified performance standards are met और exceeded. For example contract may allow for incentive payment for early completion. और इसे कब रिकॉग्नाइज करना है बेटा? जब कंडीशन मीट होगी। और वो क्या है? Contract is sufficiently advance that it is probable that the specified standards will be met और एक्सीडेड। कि कॉन्ट्रैक्ट उस स्टेज तक पहुँच चुका है कि हम बेसिकली पूरी उम्मीद है कि उसे कंप्लीट कर देंगे, टारगेट को अचीव कर लेंगे। एंड अमाउंट भी हमें मेजर पता है, मतलब अमाउंट कैलकुलेटेड, ऐसा नहीं कि उसका पता ही नहीं कितना मिलेगा। तो यहाँ तो डिफाइंड है पचास लाख, चलो वो बात ठीक है, बट अभी कॉन्ट्रैक्ट तो शुरू अभी नहीं किया आपने काम तो, तो in the given problem contract has not even begun and hence contractor should not recognise any revenue. तो वो जो उसने किया है वो गलत है अगर वो रिकॉग्नाइज करने की बात कर रहा है जी, ठीक है ना। तो ये वाला पॉइंट हो जाता है। बी पे चलते बेटा, एबीसी लिमिटेड एक कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर है, undertakes the construction of commercial complex for XYZ limited. ABC limited ने सबमिट करे separate proposal for each of the three units. A single agreement is entered into between the two parties. The agreement lays down the value of each of the three units respectively. Also lays down the completion time for each unit. क्या बताइए सिंगल होगा कॉन्ट्रैक्ट या थ्री सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट होगा? तो बेटा हमारी कुछ कंडीशंस थी, हमारी कंडीशन थी कि हमारे को अलग-अलग मानना है, इकट्ठे में लगाना है कि अलग-अलग मानना है कॉन्ट्रैक्ट्स को, ठीक है ना। तो उसके लिए हमारे पास कंडीशंस आपके पास होती है कि अगर हम अलग-अलग कब मानते हैं बेटा, जब सेपरेट प्रपोजल सबमिट करे जा रहे हैं, जब हर एसेट का सब सेपरेट नेगोशिएशन है, ठीक है ना, और तीसरा जब कॉस्ट और रेवेन्यू भी सेपरेटली आइडेंटिफाइड है। तो यहाँ पर बेसिकली अगर हम देखें तो ये सारी कंडीशन पूरी हो रही है जो उसने क्वेश्चन में कही है, तो इसे बेसिकली सेपरेट ही कॉन्ट्रैक्ट आपके पास माना जाएगा, क्योंकि ये सारी आपके चीजें अलग-अलग हो रही है, separate proposal, separate negotiation and separate आपके पास रेवेन्यू एंड बेसिकली जो उसके कॉस्ट वगैरह है वो सेपरेटली आइडेंटिफाइड कर जाते हैं। कब एक मानते हैं? हमने कहा था जब negotiation as a basically single package किया जाता है, आपके पास इकट्ठे में आपके पास दिया जा रहा है, कंप्लीट जो है एक ही प्रपोजल दिया जा रहा है, ठीक है, और साथ में उसको एक के बाद एक हम करने की बात कर रहे हैं, they will be perform concurrently. तो पहला एक साथ के साथ दूसरा आपके पास शुरू हो जाएगा काम, तो उसे नेगोशिएशन है सिंगल पैकेज में लेते हुए उसे हम इकट्ठे में अपने पास लेके चलते, कंबाइनिंग दी कॉन्ट्रैक्ट, उसे कंबाइन कर देते, फिर हम एक मानते हैं उसे, ठीक है। देन जो नेक्स्ट आ रहा है बेटा ए एस नाइन का है, आसान क्वेश्चन है वाला, सेम है बिल्कुल क्लास क्वेश्चन नाइन की तरह। Tong Tanners is engage in manufacturing of leather shoes, information दे रहा है इस साल की थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी की जी, और हमें नीचे कह रहा है एडवाइस करिए अकाउंटेंट को कि कितना अमाउंट रिकॉग्नाइज करा जाएगा रेवेन्यू के तौर पे।
तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर 19 को शूज वर्थ 320 भेजे थे मोहन शूज को for sale on consignment basis, जिसमें से 25% अभी अनसोल्ड रह गए और उसके बाद बचे हुए हैं। तो बेटा कंसाइनमेंट के सेल में क्या बोला है, जितने कंसाइनी सेल कर देगा उतनी सेल है आपकी, और जितना बचा रहेगा वो आप ही का स्टॉक है जो उसके पास पड़ा है। तो हम 25% अगर अभी बचे गए तो वो रेवेन्यू नहीं है, 75% जो बिक गया वो सेल में आएगा। तो 320 का 75%, सो 3,20,000 का 75% वो बना 240, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपके पास जो है sale will be recognise for the amount of goods जो सोल्ड करे थे कंसाइनी ने थर्ड पार्टी को, क्योंकि जब आप कंसाइनी को दे रहे हो, कंसाइनर का, तब वो ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हो रही, रिस्क और बेसिकली जो है सारा कुछ वो कंसाइनर का ही। जब कंसाइनी आगे बेच देगा तो एक्चुअल सेल है, ठीक है। Then 10 जनवरी को टोंग टेनर्स ने सप्लाई करे shoes worth 452 Shami shoes and concurrently agrees to repurchase the same goods on 11th April. तो बेटा हमने एक बोला था कि अगर आप आज गुड्स बेच रहे हो और ये साथ में आज ही बोल दिया कि हम इसको थोड़े समय के बाद वापस खरीद लेंगे, तो it is sale repurchase agreement, तो इसे हम बोलते हैं financing agreement and it is not sale. तो इसमें रेवेन्यू नहीं रिकॉर्ड किया जाता। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि हम रेवेन्यू रिकॉर्ड करेंगे, जहाँ पर सेल करके आज ही रीपर्चेज का एग्रीमेंट भी एंटर कर लिया। तो sale repurchase agreement that is where seller concurrently agrees to repurchase the same goods at later date. तो इनमें it's a kind of a financing agreement, और उल्टा के जितना एक्स्ट्रा देने की बात करते हो उसको तो इंटरेस्ट कॉस्ट के तौर पे रिकॉर्ड किया जाता है, जो हम क्वेश्चन अपने पास करते हुए लेक्चर में, पर ये रेवेन्यू के तौर पे तो नहीं आएगा। It is not a revenue and should not be recognise as revenue for the year ended this, तो it should not be recognise as revenue again लिख दिया, ठीक है। Then 21 मार्च को shoes worth 160 were sold to Shoe Shine but due to refurbishing उनकी रिक्वेस्ट पे शूज को डिलीवर किया 12 अप्रैल को। तो 21 मार्च को शूज बेच दिए बट उनकी शॉप पे अभी काम चल रहा है, तो 12 अप्रैल को डिलीवरी करी जा सकती है। तो बेटा delivery can be delayed by request, तो वहाँ पे सेल रिकॉर्ड करी जा सकती है अगर वो goods ready for delivery identified है, अलग से रखे हुए हमने निकाल के, तो उस केस में हमें सेल रिकॉर्ड कर देनी चाहिए। तो delivery is delayed by request. 21 मार्च को if Shoe Shine takes the title and accept billing, it is implied that sale is complete and all the risk and rewards have been transferred. In case no significant uncertainty exists regarding consideration, revenue shall be recognized. चाहे डिलीवरी बाद में हो रही है, so delivery can be delayed buyer's request, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है जी, रेवेन्यू आपका रिकॉर्ड इसी साल में कर लिया जाएगा, ठीक है। Then next बेटा ए एस फोर्टीन का अमेलगमेशन का, वैसे तो अलग से क्वेश्चन भी आ गया था, यहाँ पे वो ए एस के में दे दिया तो वो परचेज कंसिडरेशन तक सीमित रहता है क्वेश्चन, बेसिकली आसान है ये। तो कह रहे जी Aastha limited absorbed by Nishtha limited, consideration है taken over of take over of liabilities, payment of cost of absorption not exceeding 10,000, actual cost 9,000, 9% debentures की पेमेंट करी जाएगी 50,000 के at a premium of 20% through 8% debentures issued at premium of 25% of face value. तो लायबिलिटीज को पे करेंगे, खर्चे की पेमेंट करेंगे, डिबेंचर्स को पे करेंगे, and payment of 15 per share in cash An allotment of three eleven percent preference shares of ten each and four equity shares of ten each at a premium of twenty percent fully paid for every five shares in Aastha Limited. तो हमारे पास बेटा बोला है नंबर ऑफ शेयर्स जो वेंडर कंपनी के 150 है 10 वाले, कंसिडरेशन तो नहीं है। तो कंसिडरेशन में क्या डेफिनेशन है बेटा? Anything which is given to the shareholders, as simple as that. मतलब जो भी चीज शेयर होल्डर्स को दी जा रही है इक्विटी एंड प्रेफरेंस को, वो चीज ली जाएगी। चाहे आपने शेयर दिए, चाहे आपने डिबेंचर दिए, जो भी चीजें, पर किसको दी जा रही है? शेयर होल्डर्स को। तो वी हैव टू सी किसको दिया जा रहा है। तो जो भी चीजें शेयर होल्डर्स को दी जा रही है वो ली जाएगी। तो यहाँ पे वो चीजें उसने बताई है मुझे, कैश वगैरह और प्रेफरेंस शेयर, तो वो हमने लेना है। तो the term consideration has been defined as aggregate of the shares and other securities issued and the payment made in the form of cash या अदर एसेट्स, कुछ भी share, securities, cash, other assets by transferee company to the shareholders of the transfer. पुरानी कंपनी के शेयर होल्डर्स को जो भी चीज जा रही है वो जाएगा। Payment made by transfer company to discharge debenture holders and outside liabilities and winding up का खर्चा, वो कंसिडरेशन का पार्ट नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे कैश में बेटा पंद्रह रुपए पर शेयर बोला था, वो आ गया, डेढ़ लाख शेयर थे। प्रेफरेंस शेयर दिए जा रहे हैं वो बेटा बोला था हर पाँच के बदले तीन शेयर जो क्वेश्चन ने लिखा था, तो हमें कैश बोला था पंद्रह रुपए पर शेयर इन कैश। तीन ग्यारह परसेंट प्रेफरेंस शेयर दिए जा रहे हैं और चार इक्विटी शेयर दिए जा रहे हैं दस वाले बीस परसेंट प्रीमियम पे फॉर एवरी फाइव। हर पाँच के बदले तीन प्रेफरेंस शेयर और हर पाँच के बदले चार इक्विटी शेयर है। तो पाँच के बदले तीन प्रेफरेंस शेयर तो वो आ गया दस के हिसाब से, पाँच के बदले चार इक्विटी शेयर थे पर वो बीस परसेंट प्रीमियम बारह पे आ गया, तो वो भी आ गया। तो ये फाइनली निकल के आ गया हमारे पास क्या, purchase consideration which is given to shareholders. तो जो डिबेंचर होल्डर्स वगैरह को दिया जा रहा है वो नहीं आता, ठीक है ना। तो छोटा सा question four marks, four marks, five marks तक का एग्जाम में बेटा आता है, ठीक है ना। Then अगला सेगमेंट रिपोर्टिंग है बेटा, repeatedly question being given in the RTP, ठीक है ना, तो आपके पास बार बार आता है, आसान है। कंपनी की inter segment transfer pricing policy of charging at cost less five percent. तो बेसिकली इंटर सेगमेंट मतलब एक सेगमेंट दूसरी को दे रही है और किस पे दे रही है, सौ की चीज मान लीजिए नाइन्टी फाइव पे दे रही है। तो ये आपके पास बता दी बात। अब इसके बाद लिख रहा है कि मार्केट प्राइसेस वैसे जो है वो बेटा बीस परसेंट अबव कॉस्ट है। तो जैसे मैंने बोला सौ की चीज दे रही है नाइन्टी फाइव पे, पर वैसे मार्केट में जो चीज है वो मार्केट प्राइस जो है वो एक सौ बीस में बिकता है। आप बताइए क्या पॉलिसी जो कंपनी ने अडॉप्ट कर रखी है वो सही है कि नहीं है। तो बेटा स्टैंडर्ड बड़ी क्लियरली बात करता है कि आप अपने पास कम पे ज्यादा में जैसे भी दे सकते हैं या कॉस्ट पे, पर आपकी पॉलिसी यूनिफॉर्म होनी चाहिए, जिस पे भी आप दे रहे हैं आप उसे डिस्क्लोज कर दीजिए, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं अगर आप एक सेगमेंट दूसरे सेगमेंट को कम पे भी दे रहे हैं, ठीक है ना। तो हम इसको ही मेंशन कर देते हैं यहाँ पे आंसर में। सेगमेंट रिपोर्टिंग रिक्वायर्स कि inter segment transfer should be measured on the basis that enterprise actually use to price this transfer. भाई उसी पे दिखाओ जिस पे एक्चुअली में दिया जा रहा है। The basis of pricing inter segment transfers and any change should be disclose. तो जो भी बेसिस है उसे डिस्क्लोज कर दो या कोई चेंज करते हो। हेंस एंटरप्राइज की अपनी पॉलिसी हो सकती है for pricing and this transfer may be based on cost, below cost और मार्केट प्राइस।
However, whichever policy is followed, the same should be disclosed and applied consistently. उसे कंसिस्टेंटली अप्लाई अपने पास करें। Therefore, in the given case, inter-segment transfer pricing policy is correct अगर वो फॉलोड कंसिस्टेंटली है तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है जी, अगर उसे कंसिस्टेंटली फॉलो किया जा रहा है स्टूडेंट, ठीक है। तो आसान सा क्वेश्चन था, जैसे मैंने कहा रिपीटेडली था, तो ये बिल्कुल आपके आसान सा क्वेश्चन था। और जैसे मैंने बोला बेटा रिपीटेडली आपके पास जो है वो बार बार RTP में आया जाता है। नाउ अगला आपके पास बेटा ए एस एटीन से रिलेटेड है। आर लिमिटेड के सिक्सटी परसेंट वोटिंग राइट है एस में, एस के पंद्रह परसेंट वोटिंग राइट है टी में, आर लिमिटेड के डायरेक्टली भी है दस परसेंट टी में, टी लिमिटेड एक लिस्टेड कंपनी और रेगुलरली सप्लाई करती है गुड्स are को। मैनेजमेंट ने डिस्क्लोज नहीं किया अपना रिलेशनशिप विद आर। आप बताइए, असेस करिए सिचुएशन को ए एस एटीन के हिसाब से। तो बेटा यहाँ पे उसने क्या बताया, एक आर है, एक एस है और एक टी है। और ऐसा क्वेश्चन हमारे पास है बेटा, बिल्कुल सिमिलर है जैसे मैंने लिखा हुआ है क्लास Question 6 की तरह। तो बेटा आर के सिक्सटी परसेंट शेयर है एस में, एस के पंद्रह परसेंट है टी में, और साथ में दस परसेंट जो है आर का डायरेक्टली है। अब अगर मैं देखूँ दस परसेंट तो आर का टी में डायरेक्टली है, और अगर इनडायरेक्टली देखूँ तो जो पंद्रह परसेंट है एस का टी में और एस का बेसिकली are का एस में सिक्सटी है, तो इफेक्टिवली पंद्रह का सिक्सटी परसेंट हो गया नौ परसेंट, तो दस परसेंट डायरेक्ट है और नौ परसेंट बेटा इनडायरेक्ट है, which is पंद्रह परसेंट का सिक्सटी परसेंट, तो ये बना उन्नीस परसेंट बेटा। तो ये तो आपका सब्सटेंशियल में भी नहीं आ रहा कि बीस परसेंट से आ रहा हो, कि जिसमें हम बोलते हैं कि आपका सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस को लेके, ठीक है ना। तो यही चीजें हम मेंशन हो रही है अल्टीमेटली, और इसी के बेस पे हमारा बताया जाता है कि रिलेटेड पार्टी है कि नहीं है। तो यहाँ पर defines related party as one जिसका any time ability to control है या एक्सरसाइज सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है दूसरी पार्टी में। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे बेटा क्वेश्चन में कंट्रोल तो बेसिकली क्या होता है, ओनरशिप है बेसिकली डायरेक्टली इनडायरेक्टली, जहाँ पे हम बोल देते हैं कि भाई आपका आधे से ज्यादा बेसिकली जो होल्डिंग सब्सिडरी रिलेशनशिप की बात आती है वो चीजें यहाँ पे आ जाती है। और सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस में डिफाइंड होता है पार्टिसिपेशन इन द फाइनेंशियल और operating policy decisions but not the control, मतलब वो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस अलग आएगा और उसमें लिखा जाता है कि अगर आपका ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा है तो हम उसे सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस मान लेते हैं, मान लेते हैं, ठीक है ना। सो यहाँ पे दस परसेंट डायरेक्टली है और नौ परसेंट बेटा इनडायरेक्टली था, तो टोटल बन गया उन्नीस percent. In the present case control R limited का टी लिमिटेड में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सिर्फ उन्नीस परसेंट है।
सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस भी एक्सरसाइज नहीं हो रहा क्योंकि आपके पास सिर्फ 19% आ रहा है, 20% उससे ज्यादा होता तो हम लेते, तो हेंस रिलेटेड पार्टीज ही आपके पास डिस्क्लोजर की जरूरत नहीं है बेटा, क्योंकि हमने यहाँ पे बोला होता है कि सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस तब आता है अगर आपका 20% ज्यादा है और साथ में आपकी जो कंडीशंस लिखी हुई है एएस में वो पूरी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे तो ये 20 से कम ही हो गया, तो इसलिए आपके पास ही नहीं आ रहा। कंट्रोल तो बेसिकली बेटा 50% से ज़्यादा में आपके पास बात होती है, ठीक है ना। नाउ अगला जो क्वेश्चन है बेटा 19, that is about the lease जो है एएस 19 से, वो क्वेश्चन है Suraj limited wishes to obtain a machine जिसकी कॉस्ट है 30 लाख रुपए by way of lease. Effective life machine की है बेटा 14 साल, बट कंपनी को सिर्फ चाहिए पहले 3 साल के लिए, तो 14 में से सिर्फ 3 साल के लिए लीज हो रही है। एग्रीमेंट का लीज रेंटल 3 लाख पर एनम है। Implicit rate of return interest 15% है। चीफ अकाउंटेंट श्योर नहीं है कि बताइए लीज रेंटल्स की क्या ट्रीटमेंट होगी, वो एडवाइस मांग रहे हैं, एन्युटी फैक्टर दे दिया बेटा आपको। तो यहाँ पे हमें बेसिकली ये बताना है कि भाई वो ऑपरेटिंग लीज है कि फाइनेंशियल लीज है। हमें ऑपरेटिंग लीज और फाइनेंस लीज में से बताना है, तो कंडीशंस की बात होती है भाई, कंडीशंस जो आपको दे रखे 5, उनमें से फाइनेंस लीज की भाई कोई भी एक पूरी होती है तो बन जाता है ना, कि या तो आपका ओनरशिप लास्ट में चली जाएगी डायरेक्टली, या उसको ऑप्शन दिया जा रहा है रिड्यूस रेट में, वो तो बात ही नहीं करी। आपके पास जो, अ, एसेट उस स्पेशलाइज नेचर का है वो भी नहीं है यहाँ पे। फिर हम अपने पास बोलते हैं कि जो life of the lease term है बेसिकली वो सब्सटेंशियली कवर करना चाहिए economic life of the asset, वो भी नहीं यहाँ बैठता, क्योंकि यहाँ 3 साल दिया जा रहा है और 14 साल एसेट की लाइफ है। और एक रहता है बेटा कि जो उससे लीज रेंटल्स की बात होनी है उसकी प्रेजेंट वैल्यू जो आपकी सब्सटेंशियली कवर करनी चाहिए एसेट की जो फेयर वैल्यू है। तो अगर वो आपके पास बात करी जा सकती है कि 3 लाख और 3.36 को देखते हुए, तो वो अगर देखेंगे तो उसकी present value of lease rentals जो है लीज पेमेंट वो भी बनती है 10.08, एंड वो भी आपका सब्सटेंशियली कवर नहीं कर रहा है एसेट की फेयर वैल्यू को, तो प्रेजेंट वैल्यू इतनी है एंड फेयर वैल्यू आपके पास 30 लाख है। Lease term should be for the major part of the economic life, अगर टाइटल नहीं भी जा रहा। In the given case useful life 14 है, जबकि लीज कितने की, सिर्फ 3 साल की। तो ये क्या बन गया बेटा, ऑपरेटिंग लीज बन गया, क्योंकि फाइनेंस लीज की कोई भी कंडीशन कोई भी सेटिस्फाई नहीं हो रही है, ठीक है ना। तो lease rental should be recognise as an expense in the statement of P and L on straight line basis over the lease term, unless कोई और सिस्टमेटिक, बेसिकली हम बोलते हैं in the ratio of benefit derived. तो अगर कुछ और नहीं है तो स्ट्रेट लाइन, अगर रेशियो ऑफ बेनिफिट डिराइव्ड है तो फिर उस रेशियो में आ जाता है। तो ये ऑपरेटिंग लीज माना जाएगा क्योंकि कंडीशन फाइनेंशियल लीज की कोई भी पूरी नहीं हो रही। बिल्कुल सेम क्वेश्चन था हमारे क्वेश्चंस की तरह। Then earning per share में तो बेटा यहाँ पर आपके पास थ्योरी वाला ही आ गया, प्रैक्टिकल तो दिया ही नहीं, ठीक है ना, ये भी सेम है। यहाँ पे कह रहा है for the purpose of calculation of weighted average share, बताओ किस डेट से वेट को लेना है। तो जब हम अपना वेटेड एवरेज शेयर्स निकालते हैं तो बेसिकली उसमें डेट की बात करी जा रही है, कौन सी डेट। तो अगर तो कैश की बात है बेटा फिर तो हम सिंपली बोल देते हैं कि जिस दिन आपके पास कैश मिला इफेक्टिवली तो वो चीज़ आ गई डेट ऑफ कैश रिसीवेबल।
Then अगला आपके पास बोला है कन्वर्जन हो रही है, अगर conversion from debentures to shares मान लीजिए, तो जिस दिन कन्वर्जन हुई वो आ गया आपके पास, ठीक है ना। Then अगला है exchange for settlement of liability of the enterprise, किसी लायबिलिटी को सेटल करा उसके बदले बेसिकली आपने शेयर दे दिए, तो उसमें जिस दिन सेटलमेंट इफेक्टिव हुई वो आ गया। फिर आ गया for rendering of service to the enterprise, किसी सर्विस के बदले आपने कहा है कि शेयर्स दे देंगे, आप हमें सर्विस दे रहे हो, तो उसमें जिस दिन सर्विस रेंडर करी गई अल्टीमेटली वो एक्रू कब हो रहा है, अल्टीमेटली बात हो रही है ना। फिर in lieu of the interest और the principal of any other financial instrument है, तो सिंपली जिस दिन इंटरेस्ट सीजेस टू एक्रू है, because हम इंटरेस्ट के बदले दे रहे हैं, तो जिस दिन इंटरेस्ट लगना बंद हो जा रहा है उस दिन से बेसिकली अब शेयर होल्डर बना दिया गया ना आपको, तो वो चीज आ गई। और लास्ट है जिस दिन consideration for acquisition of asset other than in cash, basically मान लीजिए मशीनरी खरीदी उसके बदले शेयर दे दिए, तो जिस दिन वो एक्विजिशन रिकॉग्नाइज हो रही है तो उस दिन आपके पास ले लिया जाएगा, उस दिन की डेट से ले लिया जाएगा। तो ये आपके पास क्वेश्चन है, ये सेम क्वेश्चन बिल्कुल एक बार एग्जाम में भी आया हुआ है, जिसे आज यहाँ RTP में डाला है बेटा, ठीक है। Then आपके पास डिफरेंट क्वेश्चन आ रहा है रिलेटिंग टू ए एस 22, जो accounting for tax on income, जहाँ डेफर्ड टैक्स एसेट लायबिलिटी की बात करते हैं, तो क्वेश्चन को ध्यान से मेरे साथ समझेंगे। फॉलोइंग इंफॉर्मेशन दे रहा है in respect of Slate Limited for the year ending 31 March 19। Depreciation as per books, depreciation for tax purpose they the. Above depreciation does not include depreciation on new additions. तो जो इस साल में नए एसेट्स खरीदे हुए उसके ऊपर की डेप्रिसिएशन इसमें नहीं जुड़ी हुई, यानी कि जो पहले के आ रहे उस पे है। एक न्यू मशीनरी खरीदी है 1 अप्रैल 18 को, जो 1,20,000 के बेटा, जिस पे 100% डेप्रिसिएशन अलाउ हो रही है पहले साल में टैक्स के हिसाब से, जबकि straight line, straight line depreciation method is considered appropriate for accounting purpose with life estimation of 4 years. तो बेसिकली किताबों में 4 साल में स्ट्रेट लाइन करेंगे और टैक्स में पहले साल में 100% आ जाएगा। कंपनी को इस साल में प्रॉफिट हो रहा है बेटा 640 का before depreciation and tax, depreciation और टैक्स से पहले 640 का प्रॉफिट है। टैक्स रेट 40% है। वैसे रेलिवेंट एक्सट्रैक्ट बनाइए स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का for the year ending and also show the effect of the above items on deferred tax liability और एसेट। तो यहाँ पे बेटा हमारा जो है ना, अगर मैं सही मायने बोलूँ, डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी एसेट के लिए हमें दो चीजों पे देखना है। एक इस पॉइंट में जो डेप्रिसिएशन एज पर बुक्स और टैक्स, इसमें नए एसेट की नहीं, तो ये पिछलों की आ रही है। तो पिछले सालों में जो एसेट्स खरीदे थे उनकी डेप्रिसिएशन का इफेक्ट आ रहा है, तो वो पिछले सालों में क्रिएट हुआ होगा, जिसका आज बेसिकली हम बोल सकते हैं कि रिवर्सल हो रहा हो। तो एज पर बुक्स और एज पर टैक्स पर्पस का उसकी बात है। और जो इस साल एक नया एसेट खरीदा उसका फर्स्ट टाइम आ जाएगा, क्योंकि टैक्स में 100% है, किताबों में आपके पास बेटा क्या है 4 सालों में दिया जा रहा है, तो उससे आ जाएगा।
तो वो दोनों चीज़ों को लेकर हमने बात करनी है। तो अल्टीमेटली प्रॉफिट 640 था, डेप्रिसिएशन एज पर बुक्स 280 तो दी हुई थी, और 30,000 ये आ गई बेटा एज पर एसएलएम, क्योंकि बुक्स के हिसाब से 120 का एसेट था और 4 सालों में एसएलएम में था, तो वो टोटल आ गया, ये हमारा बन गया। तो यहाँ तक हमारे पास बेटा निकल के आ गई हमारी क्या, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जिसमें ऑब्वियसली अगर मैं बात करूँ डेप्रिसिएशन हमने किताबों की माइनस कर दी। अब हमारे दो टैक्सेस आने हैं, एक करंट टैक्स एक डेफर्ड टैक्स। करंट टैक्स इस पे आएगा जो हमारी टैक्सेबल इनकम है उसके ऊपर, तो टैक्सेबल इनकम हमारे पास कितनी है वो निकाल लेते हैं। भाई हमारा प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन टैक्स तो 640 था, और टैक्स के हिसाब से हमारी डेप्रिसिएशन कितनी है तो वो 190 दी हुई थी, और 120 वाले पे बेटा 100% थी, इस पे 100% थी तो 100% के हिसाब से पूरी 120 आ गई, तो हमारी टैक्सेबल इनकम आ गया और उसके ऊपर 40% आ गया 132। तो ये हमारा बन गया करंट टैक्स वर्किंग नोट 1 के हिसाब से। अब चलते डेफर्ड टैक्स पे। डेफर्ड टैक्स में बेटा जो डिफरेंस इन डेप्रिसिएशन हमारे पास आ रहा है वो 280 और 190 का बना 90,000। अब जनरली क्या होता है, हम अगर एनालिसिस कर रहे हैं कि होना क्या है, जनरली डब्ल्यूडीवी मेथड हमारा फॉलो होता है कहाँ पे, हमारा इनकम टैक्स में, हमारा इनकम टैक्स में, जिससे हायर डेप्रिसिएशन होती है उसमें इनकम टैक्स में, और कम डेप्रिसिएशन होती है बेटा आपकी किसमें, किताबों में, क्योंकि वहां डब्ल्यूडीवी ज्यादा रेट लग रहा होता है, तो वहां पर हमारे पास ज्यादा खर्चे की डिडक्शन मिल जाती है, ज्यादा खर्चे की डिडक्शन मिल जाती है इनकम टैक्स में, जिसकी वजह से उन सालों में इनिशियल ईयर्स में डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी आ रहा होता है, क्योंकि उन सालों में ज्यादा खर्चा इनकम टैक्स में अलाउ हो जाता है और आप कम टैक्स देते हो तो आपका डीटीएल क्रिएट होता है, और जब वो कम होएगा तो वो रिवर्सल ऑफ डीटीएल हो जाएगा। तो ये टाइमिंग डिफरेंस है, और इस साल में उसका रिवर्सल ऑफ डीटीएल हो रहा है, क्योंकि डीटीएल क्रिएट कब हो रहा होगा, इनिशियल ईयर्स में। ये उस एसेट्स पे है जो पिछले सालों से आ रहे हैं, तो अब आपका रिवर्सल हो रहा है डीटीएल का, आप डीटीए नहीं बोलेंगे इसे, रिवर्सल ऑफ डीटीएल ही कहेंगे। तो ये 90,000 का 40% 36,000 आ गया, रिवर्सल ऑफ डीटीएल बोलेंगे, डीटीए नहीं कहेंगे बेटा, ठीक है। और जो इस साल एसेट नया खरीदा उस पर क्योंकि सारी डेप्रिसिएशन अलाउ कर दी आपने इनकम टैक्स में और किताबों में कम है, तो 120 वहां अलाउ कर दी, यहाँ पे सिर्फ आपने कितनी करी 30, तो 90,000 के ऊपर आप डीटीएल क्रिएट कर रहे हैं, 90,000 के ऊपर आप डीटीएल क्रिएट कर रहे हैं 40% 36,000। तो एक रिवर्सल है, क्रिएशन है, नेट बेटा जीरो ही हो गया, नेट बेटा जीरो ही है। जल्दबाजी में बच्चा क्या करता है, पहले वाले को ना डीटीए बोल देता है, पर वो मत बोलना, उसकी वजह से नहीं तो नंबर कट जाता है हमारे एग्जाम में भी, क्योंकि वो डेप्रिसिएशन बेटा हमेशा पहले डीटीएल हो रहा होता है, क्योंकि जनरली क्या होता है इनकम टैक्स में हायर रेट ऑफ डेप्रिसिएशन है, आपके पास बुक्स में आपके पास कम है, तो वहां पे उन सालों में डीटीएल हो रहा है और ये पुराने एसेट्स का आ रहा है, ठीक है ना। नए एसेट पे होता तो शायद मैं डीटीएल बोल देता, पुराने का आ रहा है तो वो रिवर्सल ऑफ डीटीएल हो गया, और नए वाले में वैसे ही डीटीएल क्रिएट हो रहा है क्योंकि इनकम टैक्स में ज्यादा खर्चा अलाउ हो रहा है, अकाउंट्स में कम अलाउ हो रहा है, तो वो आपके पास नील नेट इफेक्ट हो गया। तो नील आपके पास बन गया और फाइनली आपका टोटल टैक्स माइनस होकर फाइनल आ गया। या वैसे भी हमारे को देखने को ही पता चल गया था जब हमारी बेटा अकाउंटिंग इनकम भी 330 थी और टैक्सेबल इनकम भी 330 थी, तो वैसे ही आपका ये यानी कि depreciation in totality, in totality बात कर रहा हूं, आपकी पुराने एसेट्स और नए एसेट्स दोनों पे मिला के आपकी सेम ही बैठ रही है, जिसकी वजह से अकाउंटिंग इनकम और टैक्सेबल इनकम सेम है तो आपका डेफर्ड टैक्स वैसे ही नहीं आ रहा, क्योंकि डेफर्ड टैक्स तो तभी आएगा ना जब अकाउंटिंग इनकम टैक्सेबल इनकम के बराबर नहीं है, बिकॉज ऑफ सर्टेन खर्चे या इनकम जिनको एक जगह पे ज्यादा है कम है, अलाउ या डिसअलाउ है। तो यहाँ तो सेम बैठ गया था वो टोटलिटी, बट वो दो अलग अलग चीजों का था, एक पुराने एसेट्स नहीं है, तो इसलिए हमने वर्किंग नोट में बड़ा क्लियरली बता दिया भाई एक पे डीटीएल क्रिएट हो रहा है, एक पे रिवर्स हो रहा है, तो ये आपके पास पॉइंट हो जाता है, ठीक है ना। जो सेकंड पार्ट इस क्वेश्चन में आपके पास बोला गया है, अलग क्वेश्चन है वो, डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स क्या है for deferred tax assets and deferred tax liabilities in balance sheet. तो डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स का बेसिकली चीज बोल दी है उसने, तो थ्योरी क्वेश्चन है बेटा। तो उसमें breakup of the deferred tax assets and the liabilities into major components of respective balance should be disclose in notes किस किस वजह से आ रहा है, क्योंकि हम अपने पास तो नेट दिखा रहे होते हैं। Deferred tax asset and liability should be distinguished from the assets and liabilities representing current tax for the period. तो ये अलग आपके पास अलग से डिस्क्लोज करके दिखाया जाता है। Deferred tax asset liability should be disclosed under a separate heading in the balance sheet of the enterprise separately from current assets and current liabilities. तो अगर आप बैलेंस शीट के फॉर्मेट में देखें, हम नेट दिखा रहे होते हैं बेटा, आपके पास नॉन करंट बेसिकली में आपके पास आ रहा होता है अदर में करते हुए हम अलग से दिखाते हैं उसको, ठीक है ना। Nature of the evidence supporting the recognition of deferred tax asset should also be disclose. अगर अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन और कैरी फॉरवर्ड लॉसेस होता है, तो हम वहां पे सीखते हैं कि अगर हमारे पास एंटिटी के अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन और कैरी फॉरवर्ड लॉसेस है तो वहां पे there should be virtual certainty with convincing evidence, VCC आपके पास होना चाहिए, तभी आप अपने पास हम बात करते हैं डीटीए वाले की चीज को लेके। तो यहाँ पे वही चीज आपके बोला है कि डिस्क्लोजर भी एविडेंस क्या है आपका अगर आपके अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन और कैरी फॉरवर्ड लॉसेस है कि जिस पे आप डीटीए क्रिएट करने की बात करोगे, ठीक है ना, वो चीज है। नेक्स्ट आपके पास जो बेटा क्वेश्चन है वो डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन एएस चौबीस से रिलेटेड है। क्वेश्चन है आरजू लिमिटेड का बिजनेस है मैन्युफैक्चर ऑफ पैसेंजर कार्स का एंड कमर्शियल व्हीकल्स का। कंपनी वर्क कर रही है स्ट्रेटेजिक प्लान पे to shift from the passenger car segment to commercial vehicle segment over the coming five years. However कोई स्पेसिफिक प्लान अभी तक ड्रॉ नहीं किया for sale of neither the division और assets. As part of the plan, it has planned that it will reduce the production of the passenger cars by 20% annually. ठीक है ना, वो रिडक्शन अपने पास करेगी। Also plans to commence another new factory for the manufacture plus transfer of employees in the phase manner. These plans अभी तक अप्रूव नहीं हुए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा और नई फैक्ट्री भी अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है। कमेंट करें क्या मेयर ग्रेजुअल फेजिंग आउट क्या डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन है कि नहीं है एएस चौबीस के हिसाब से। तो बेटा हमेशा डेफिनेशन दीजिए पहले आप अपने पास क्या है उसके हिसाब से बात करें। तो mere gradual phasing out is not considered discontinuing operation जो एएस चौबीस कहता है, क्योंकि वहां पे बड़ा क्लियरली लिखा है कि आपकी डेफिनेशन क्या है।
हम अपने पास बात करते हैं कि कंक्रीट प्लान है आपके पास, डिस्पोजिंग ऑफ इन इंटायरिटी वगैरह की बात करते हैं, वो सारी चीज़ें हम पॉइंट्स बोलते हैं, ठीक है ना। वो उसके जो फिगर्स है वो अलग से अवेलेबल है आपके पास, सेपरेटली आइडेंटिफाइबल है, वो सारे हम पॉइंट्स की बात करते हैं, तो ही वो कंडीशन पूरी होगी तो डिसकंटिन्यूइंग है। फिर साथ में कुछ ऐसी एक्टिविटीज थी जिनको आपके पास, क्योंकि बिजनेस में बेटा चेंज हमेशा संभाविक है, वो होना है, हर चेंज डज नॉट मीन कि वो डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन है। तो वो कुछ एग्जांपल्स है जिसमें आपके पास ये चार बड़ा पॉपुलर क्वेश्चन है ये अलग से कि भाई ये चार बता दीजिए कौन से एग्जांपल्स जिसे डिसकंटिन्यू नहीं मानते। तो उसमें पहले वाला यही है भाई फेजिंग आउट। फेजिंग आउट क्योंकि चेंज ऑलवेज इज नेसेसरी। आप पहले कोई और प्रोडक्ट बना रहे थे, आप कोई और बनाना शुरू कर रहे हैं बिकॉज आपको लगता है भाई तो पुराने प्रोडक्ट की डिमांड नहीं है, तो वो चेंज आपके जरूरी है, फेज आउट कर रहे हैं आप, तो वो जरूरी नहीं है डिसकंटिन्यू को। तो in view of above mere gradual phasing out can not be considered as discontinuing. Company का स्ट्रेटेजिक प्लान का भी कोई फाइनल अप्रूवल अभी तक नहीं आया बोर्ड से, and no specific time bound activities like shifting of assets and employees वो भी नहीं है। मोर ओवर न्यू एग्रीमेंट जो है वो भी अभी तक शुरू नहीं हुआ है नई फैक्ट्री में, तो इस वजह से उसे डिसकंटिन्यूइंग हम नहीं मानेंगे बेटा, ठीक है ना। देन अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास न्यू क्वेश्चन है इंटेंजिबल एसेट का, आई विल से, ठीक है ना। तो इसे जरा ध्यान सुनेंगे, है बड़ा आसान सा बट नया क्वेश्चन है। नरेश लिमिटेड के फॉलोइंग ट्रांजेक्शन हुई है फाइनेंशियल ईयर 1920 की। क्वेश्चन ने एक्चुअली में आपसे जो चीजें मांगी है ना बेटा, वो यहाँ पे कह रहा है शेड्यूल बनाना है showing intangible asset section in the balance sheet, ठीक है। क्वेश्चन में लिखा है नरेश लिमिटेड ने एक तो रनिंग बिजनेस लिया सुनील लिमिटेड का 1080 में 15 मई को, फेयर वैल्यू उसके एसेट्स की 5,16,000 थी। नरेश लिमिटेड को व्यू है कि पॉपुलैरिटी ऑफ सुनील लिमिटेड से वो गुडविल एग्जिस्ट करती है, तो पहला पॉइंट में कुछ गुडविल की बात कर रहे हैं। नीचे ना कह रहा है नरेश लिमिटेड की अकाउंटिंग पॉलिसी अमोर्टाइज करना सारे इंटेंजिबल एसेट को स्ट्रेट लाइन बेसिस पे over maximum period permitted by accounting standard, taking a full year amortization in the year of acquisition, और गुडविल को अमोर्टाइज करना है 5 सालों में एज पर एएस 14, क्योंकि जो गुडविल है बेटा एक्विजिशन के समय उसके लिए एएस 14 बोलता है अमेलगमेशन वाले कि 5 सालों में अमोर्टाइज करो। बाकी जो इंटेंजिबल एसेट्स है हमारा एएस नंबर 26 बोलते हैं बेटा मैक्सिमम लाइफ कितनी है 10 साल, मैक्सिमम लाइफ कितनी लेनी है 10 साल, उससे ज्यादा आएगा तो परसुएसिव एविडेंस होना चाहिए। मैक्सिमम 10 लेते हैं। सॉफ्टवेयर वेबसाइट्स में 3 से 5 साल बोला जाता है, और जो आपके पास गुडविल है बेटा उसके लिए 5 ईयर्स हम बोलते हैं। तो ये आपके पास चीज है। अब यहाँ पे उसने बात बोली और ये भी बात क्लियर कर दी, आप जिस इस साल में जब मर्जी ले रहे हो आप पूरे साल के लगाओगे। तो अब पहले वाला पॉइंट गुडविल का है, गुडविल पे बेटा 5 साल में करना है हमने, स्ट्रेट लाइन मेथड है, तो 1080 में बिजनेस खरीदा, 516 उसके नेट एसेट्स है, डिफरेंस क्या हो गया गुडविल, तो 1080 माइनस 516 आपका बाकी गुडविल आ जाएगा। तो हम अपने पास एक एक करके चलते हैं, 1080 में से 516 गया तो बाकी गुडविल आ गया, और इसका 1/5 माइनस कर दिया और बाकी आपकी वैल्यू बैलेंस शीट में दिख जाएगी 451 200। तो जो हमारा बन रहा होगा नोट्स टू अकाउंट, सबसे पहला आ गया 451 200, 1/5 माइनस करके गुडविल की वैल्यू निकाल के। अगले में क्या है, नरेश लिमिटेड ने एक फ्रेंचाइज लिए जुलाई 19 को एक रेस्टोरेंट ऑपरेट करने के लिए संकल्प लिमिटेड से 180 में। Annual fee of 10% of the net revenue after deducting expenditure. Franchise expire होगी बेटा 6 सालों में। Net revenue 60,000 during the financial year आपका इनकर हुआ। अब यहाँ पे तो 6 साल का लाइसेंस है, हमारे मैक्सिमम बेटा इज 10 ईयर्स, तो यहाँ पे आपके पास 6 सालों में बात आ जाएगी। तो फ्रेंचाइज की टोटल कॉस्ट कितनी बेटा 180। तो हमारे पास जो उसने चीज लिखी है 180 में आपके पास खरीदी है फ्रेंचाइज, जिस कितने सालों में बांटना है, 6 सालों में बांटना है, तो 6 सालों में हमने डिवाइड कर दिया, 130 माइनस करके कितनी वैल्यू दिखी, 1,50,000 दिखी, तो वो आपके पास 150 दिख जाएगी। जो बाकी हम रेकरिंग खर्चा दे रहे हैं वो तो अलग बात है, आपकी फ्रेंचाइज कॉस्ट है जिसे ओवर the period बांटेंगे, that is intangible asset, ठीक है ना। नरेश लिमिटेड ने इंकर करा खर्चा 240 का टू रजिस्टर द पेटेंट, और पेटेंट की इकोनॉमिक लाइफ कितनी है बेटा 8 साल। देखिए 10 से कम है, ठीक है, 10 से ज्यादा होती है तो हमारी मैक्सिमम जो पैरा 63 बोलता है 10 साल इज द मैक्सिमम लाइफ, उससे ज्यादा होना चाहिए तो एविडेंस होना चाहिए, कम है तो बेटा वो कम वाले चले। तो 240 का पेटेंट है और उसकी 8 साल लाइफ है, तो 240 डिवाइडेड बाय 8 कर देंगे तो 30,000 और बची कितनी 210 वैल्यू बची, तो ये आपके पास वैल्यू आ जाएगा 210। तीनों का टोटल करके non current assets intangible asset balance sheet में दिख जाता है। तो ये एक्सट्रैक्ट मांगा था। देखिए क्वेश्चन आसान था, होता है क्या हम करते हैं अपने स्टैंडर्ड में बताते हुए, उल्टा कि हम तो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन जो करते हैं स्टैंडर्ड में अलग से रेशियो वगैरह बांटने में और चीजें, तो इसीलिए मैंने बोला था डिफरेंट है क्योंकि अभी तक ऐसा क्वेश्चन डला हुआ नहीं था पहले, पर आसान था क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट पे ही बेस है सारा कुछ, बस डिवाइड करके लाइव करके आपका बैलेंस शीट एक्सट्रैक्ट बेटा क्वेश्चन में मांगा था, उससे रिलेटेड क्वेश्चन था ये, ठीक है ना, ये क्वेश्चन हो जाता है। नाउ इसके बाद जो आपके पास एक लास्ट क्वेश्चन है दैट इज एस 29 का है। इसके दो पार्ट्स है। Company has not made provision for warranty in respect of certain good considering company can claim warranty cost from the original supplier. Examine करिए तो बेटा हमारा स्टैंडर्ड बड़ा क्लियरली बोलते हैं कि प्रोविजन आपको बनानी है अगर उसकी कंडीशन फुलफिल होती है, और अगर आपको लगता है कि उसकी वो पैसे मिल जाएँगे पीछे ओरिजिनल सप्लायर से, तो वो रीइंबर्समेंट दिखा दीजिए। आप ये नहीं बोलेंगे कि प्रोविजन ही ना बनाए, तो रीइंबर्समेंट के तौर पे हम अलग से दिखा रहे होते हैं, जिसे पीएनएल में नेट करके डाल देते हैं, बैलेंस शीट में सेपरेट एसेट दिखाते हैं कि अगर हमें पूरा विश्वास है कि जब हम प्रोविजन सेटल करेंगे तो हमें पीछे से ओरिजिनल पर्सन से, ओरिजिनल सप्लायर से पैसे मिल जाएँगे। तो यहाँ पे आपके पास रीइंबर्समेंट वाला पॉइंट है। तो as per S 29 where some or all of the expenditure required to settle a provision is expected to be reimbursed by another party, reimbursement should be recognized when and only when virtually certain है। पूरा विश्वास है कि भाई वर्चुअली सर्टेन है कि reimbursement will be received अगर एंटरप्राइज सेटल करेगी।
Reimbursement should be treated as separate asset. The amount recognized for reimbursement should not exceed the provision. ये रीइंबर्समेंट है तो जितने की प्रोविजन उससे ज्यादा की रीइंबर्समेंट नहीं दिखा सकते, ठीक है। It is apparent कि कंपनी ने कोई प्रोविजन नहीं बनाई कंसिडरिंग कि कंपनी को वारंटी कॉस्ट मिल जाएगी। However, provision for warranty should have been made as per AS 29. An amount claimable as reimbursement should be treated as a separate asset in the financial statement rather than omitting. तो ये गलत कर दिया बेटा, नहीं कि नेट इफेक्ट मे not भी आपके पास ना पड़े, बट वो गलत है एज पर दी एएस कि आपको प्रोविजन भी बनानी जरूरी है और रीइंबर्समेंट भी दिखा दो अगर रीइंबर्समेंट की कंडीशन फुलफिल हो रही है। Accordingly it can be said the accounting treatment opted by company is not correct. तो कंपनी ने जो किया वो गलत किया बेटा, ठीक है ना। Then आपके पास जो लास्ट पार्ट है हमारे इस RTP का बेटा, वो है examine explain whether the provision is required in the following situations in line with AS 29। बेटा प्रोविजन रिकॉग्नाइज करने के लिए पैरा नंबर 14 AS 29 का कुछ कंडीशन बोलता है। It should be present obligation as a result of past event, आपके पास आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज होगा and reliable estimate can be made. तीनों पूरी होते तो प्रोविजन बनती है, वरना नहीं तो वो कंटिजेंट लायबिलिटी में जाता है। तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। There is a present obligation that probably requires outflow of resources and reliable estimate can be made. तो बेटा यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो वही चीज आ गई। तो अल्टीमेटली क्या प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज प्रॉब्ली होंगे और रिलायबल एस्टिमेट किया जा सकता है, तो प्रोविजन को रिकॉग्नाइज किया जाएगा और डिस्क्लोजर कर दिया जाएगा, तो प्रोविजन रिकॉग्नाइज कर दीजिए। अगले वाला पॉसिबल ऑब्लिगेशन है या फिर present obligation that may but probably will not require outflow of resources, तो प्रोविजन आपके पास नहीं है बनने के बाद क्योंकि पॉसिबल ऑब्लिगेशन है। या आपके पास जो उसने बात बोली तो पॉसिबल ऑब्लिगेशन और present obligation that will not require outflow of resources, तो no provision is recognise. Disclosures contingent liability के आपके बनाए जाएँगे, उसके डिस्क्लोजर दिए जाएँगे क्योंकि कंटिजेंट लायबिलिटी में फॉल कर गया। और लास्ट है there is a possible obligation of present where the likelihood of resources is remote. तो बेटा कंटिजेंट लायबिलिटी का भी एक आपके पास एक्सेप्शन थी कि उसका डिस्क्लोजर करते पर एक केस में नहीं करते, जहाँ पे आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज रिमोट है तो आप मत करो। जहाँ पक्का ही पता है केस जीत ही जाएँगे, मान लो केस फाइल किया और हमें लगता है हम जीत ही जाएँगे, तो आउटफ्लो रिसोर्सेज रिमोट चांस है बिल्कुल, तो वहाँ पर आप कंटिजेंट लायबिलिटी का भी डिस्क्लोजर मत करो। तो यहाँ पे वही चीज आ गई, तो प्रोविजन तो बननी ही नहीं, इवन आपका डिस्क्लोजर कंटिजेंट लायबिलिटी वाले की भी जरूरत नहीं है एज पर दी AS 29, ठीक है ना। सो ये आपके पास क्वेश्चन थे जो ये आपके पास RTP May 2021 जो आईसीएआई ने बेटा रिलीज करा था, वो मैंने यहाँ पे पूरा का पूरा आपके साथ डिस्कस किया। कुछ अच्छे क्वेश्चन बीच में थे, अमेलगमेशन का वैसे किया हुआ क्वेश्चन था बट थोड़ा सा डिफरेंट चीजें हमने देखी जहाँ पे उन्होंने वो गुडविल कैपिटल वाला नहीं दिखाया हुआ था, वो मैंने बात करी।
देन आईआर का क्वेश्चन भी वैसे तो आपके पास आसान था। फिर उसके अलावा जो न्यू क्वेश्चंस की बात करूं, जैसे कि लास्ट वाला डेफिनेशन से रिलेटेड ही था, इनटेंजिबल एसेट का था, A S twenty two accounting for tax on income था, ये कुछ नए क्वेश्चन है। बाकी आपके पास नॉर्मल, आपके पास रूटीन क्वेश्चन सिर्फ अपार्ट फ्रॉम दी जो बाकी चैप्टर से, ठीक है। एएस के क्वेश्चंस ऑब्वियसली एग्जाम में आते हैं, वो तो कंपलसरी में आते हैं, तो वैसे ही इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। तो इन क्वेश्चंस को अपने पास अच्छे से बेटा अपने पास देख के जाए, करके जाए। इसके साथ हमारी जो ये RTP की जो डिस्कशन है वो आपकी वैसे कंप्लीट हो जाती है। वैसे मैंने जो कुछ टाइम पहले रिवीजन मैराथन भी रिकॉर्ड करी थी, ठीक है ना, तो आप उसे अपने पास ज़रूर अपने पास यूज़ करें, रेफर करें अपने चैप्टर्स को रिवाइज करने के लिए। उसके अंदर सारी चीज़ों को कवर किया हुआ है। उसका जो लिंक है बेसिकली वो डिस्क्रिप्शन में बेसिकली बेटा मेंशन है आप लोगों के लिए कि ताकि आप अपने पास रिवाइज कर सके। तो इसके साथ आपकी ये RTP की डिस्कशन वीडियो बेटा खत्म होती है student. Take care and bye bye.